तो एक तो रेडिएशन का बहुत ही प्यारा काम आज करने वाले हैं। देखो भाई रेडिएशन बहुत इंपॉर्टेंट, तो कंसेप्ट पहले सिखाऊंगा, फिर इस कोटिंग का मतलब सिखाऊंगा और सारी चीजें समझोगे कि कैसे हो रहा है काम। NSEP बच्चे ने निकाला, मैंने किसी बच्चे को ऐसा नहीं देखा जिसका NSEP निकाला हो और उसने जेई में धमाल ना मचा।
अभी हमें अल्फा के बारे में सोचना पड़ेगा कि अल्फा क्या है। खैर अल्फा यहाँ दिया नहीं गया है तो अल्फा के बारे में तो सोचना है, लेकिन धीरे धीरे सोचेंगे।
Hello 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 hello, क्या हालचाल, कैसे हैं? बढ़िया है, मस्त है, मजे में हैं। तो भैया वापस से thermal properties of matter, जिसमें पहले चैप्टर जिसको मैंने रेडिएशन की बात की थी और रेडिएशन के कुछ शॉर्ट नोट्स बताए थे, कुछ फंडामेंटल तरीके बताए थे, और आज उसी रेडिएशन के चैप्टर को थोड़ा सा और बेहतर तरीके से आज पढ़ेंगे। एक रेडिएशन का एक क्वेश्चन करेंगे, जिस क्वेश्चन के माध्यम से आप रेडिएशन के कंप्लीट कंसेप्ट्स को एक बार में समझ जाएंगे और कोई गलती होने की संभावनाएं आपकी खत्म हो जाएंगी। तो एक तो रेडिएशन का बहुत ही प्यारा काम आज करने वाले हैं। देखो भाई रेडिएशन बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सारे डायरेक्टली पूछते हैं, मतलब बहुत सारे जिसको, हाँ, तो रेडिएशन के साथ कोई बकवास नहीं, कोई बवाल नहीं, ढंग से करना है, बढ़िया तरीके से करना है, तो ताकि हम रेडिएशन के क्वेश्चन को अच्छे से कर सकें, अच्छे से आगे बढ़ सकें। इन सब चीज़ों को थोड़ा ध्यान से देखेंगे, ध्यान से करेंगे, ठीक है ना। लेकिन अब एक जरूरी चीज़ जो है, एक काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी चीज़, और वो क्या है वो जरा ध्यान। अगर हम थर्मल की बात करें तो आज हम थर्मल एक्स वाले हैं, उसके क्लोज कंसेप्ट्स जैसे कि thermal expansion अगर फ्री फ्लो है तो सेंटर ऑफ मास का मूवमेंट कैसे होने वाला है, इन सभी चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। सेकंड हम बात करेंगे कैसे आपका इफेक्ट पड़ता है किसके ऊपर, लिक्विड के ऊपर। तो हम लोग जो भी बातचीत करने जा रहे हैं कि लिक्विड में डेंसिटी का वेरिएशन, कैसे एरिया का वेरिएशन होगा और किस तरीके से मैंने फ्यूचर ईयर क्वेश्चंस आपको दिए थे, आज करेंगे फ्यूचर ईयर क्वेश्चन डिस्कशन। तो आज क्या-क्या होने वाला है जरा ध्यान से पहले समझ लीजिए। सबसे पहले रेडिएशन, सेकंड हमारे पास आएगा बेटा thermal expansion, शॉर्ट नोट्स और क्वेश्चंस दोनों, और calorimetry के क्वेश्चंस फिर हम लोग, ठीक है ना, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो कहीं ना कहीं रेडिएशन जरूर रहता है। तो इस पर थोड़ा सा हम लोग एम्फेसाइज भी ज्यादा करने वाले हैं, इस पर हम लोग क्वेश्चंस भी ज्यादा करने वाले हैं। लेकिन इसके साथ साथ आज हम एफ वाई क्यूज डिस्कस करेंगे, that is again very important कि आज का लेक्चर है all about F Y Q, that is future year question, कि किस तरीके से क्वेश्चंस बन सकते हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस का फॉर्मेट रहेगा और किस-किस तरीके से आपसे क्वेश्चंस में पूछा जाए तो आपको कैसे क्वेश्चन में अप्रोच करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है Physics Olympiad के अंदर कि थॉट कैसे जनरेट करें, अपने थॉट्स को किस तरीके से लाइन रखें। तो ये सब चीजें कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो जरा <clears throat> आइए शुरू करते हैं आज की कहानी को। सबसे पहले रेडिएशन।
वन क्वेश्चन ऑल कंसेप्ट, एक क्वेश्चन ऑल कंसेप्ट कवर हो जाएँगे। जरा इसको लिख दीजिए, भोकाली क्वेश्चन है ना, इसमें सारे कंसेप्ट हम लोग कोशिश करेंगे। और ये क्वेश्चन ऐसा नहीं, ऐसा नहीं कि इररिलेवेंट क्वेश्चन की हम बात कर रहे हैं कि कोई बहुत, आ, अलग लेवल पे सर एकदम बवाल हो जाएगा, नहीं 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 नहीं। अच्छा क्वेश्चन, रेलिवेंट क्वेश्चन आने की संभावनाएँ बहुत ज़्यादा है, या जिस तरीके क्वेश्चन के आने की संभावनाएँ बहुत ज़्यादा है, और जो कंसेप्ट आज होता भी है। तो क्या है रेडिएशन की बातें, कितने लोगों ने चंद्रयान देख लिया है ना, चंद्रयान देखा? चंद्रयान के बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं और आपको बड़ी इंपॉर्टेंट सी चीज समझाते हैं। ये देखिए आ गया चंद्रयान। क्या सोचा है कभी, क्या ये है गोल्ड? क्या हम गोल्ड भेज रहे हैं चंद्रमा पर? क्या लगता है बच्चों? एक्चुअली बड़ा इंपॉर्टेंट थी सिनेरियो, और इसी सिनेरियो पे आज हम बात करेंगे और रेडिएशन के उस अमेजिंग कंसेप्ट को एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, जहाँ पर आपको बहुत सारी चीजें देखने को मिलने वाली हैं, बहुत सारी चीजें समझने वाली है। क्या है कहानी, इन सभी चीजों की जरा ध्यान से देखिएगा। Actually this is not a gold, this is basically aluminium coating. या इसके ऊपर हम लोग बात करें तो ये सब के सब पॉलिस्टर होते हैं, है ना, जिसके ऊपर जो बेसिकली अंदर एल्यूमिनियम की कोटिंग्स होती हैं, एल्यूमिनियम की प्लेट्स होती हैं, और इसके साथ हम अलग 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 कोट करते हुए चलते हैं, ताकि इस पूरे के पूरे यान को, इस पूरे के पूरे रोवर को, इस लैंडर, इस रोवर, इन दोनों को इंसुलेशन मिल सके। जब हमारा चंद्रयान वैक्यूम में जाता है और आपसे कोई is the temperature of vacuum, आपने कहा सर ये कैसे बता सकते, क्या कभी सोचा है वैक्यूम का टेम्परेचर क्या? आपने कहा सर टेम्परेचर की अगर बात करें तो temperature is basically defined with the speed of molecules, because temperature ये बताता है कि ज्यादा टेम्परेचर मतलब मॉलिक्यूल ज्यादा तेजी से भाग रहे हैं और कम टेम्परेचर तो मॉलिक्यूल धीरे धीरे भाग रहे हैं, लेकिन वैक्यूम में मॉलिक्यूल ही नहीं है, तो टेम्परेचर की कहानी क्या होगी? बेसिकली अगर हम बात करें तो मॉलि-, हम, अ, वैक्यूम की बात करें तो वैक्यूम को हम बोलते हैं कि बहुत कम टेम्परेचर होता है, क्योंकि मॉलिक्यूलर प्रेजेंस वहां पर होती नहीं है। जो भी है वो रेडिएशन के कारण आपको टेम्परेचर या हीट का फील्स वहां पर आ रहे होते हैं। तो फंडामेंटली जो हम केटीजी में पढ़ते हैं वो डायरेक्टली तो नहीं अप्लाई हो पाता है, but yes there is very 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 less temperature in the vacuum और इन द स्पेस। तो जब चंद्रयान बाहर जाता है तो उसके अंदर है एनर्जी, और अगर इतने लेस टेम्परेचर में जाएगा तो सारी की सारी एनर्जी उड़ के बाहर चली जाएगी, और अगर वो बाहर चली गई तो भैया अंदर बचेगा क्या, वो हम कैसे, वो एनर्जी बाहर ना जा पाए, वो एनर्जी वहीं की वहीं रह जाए, इसके लिए इंपॉर्टेंट होता है इसको रैप कर देना। और इसको हम रैप करते हैं एल्यूमिनियम के साथ, और उसके ऊपर हम लोग अप्लाई करते हैं कोटिंग्स, जिसके थ्रू हम इसको इंसुलेशन प्रदान करते हैं। और इसमें दोनों तरफ रिफ्लेक्टिंग सरफेसेस होती हैं, ऐसा नहीं है कि हम इसमें आउटर सरफेस को लेकर आते हैं। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है बेटा कि ये जो भी अपने पास, अ, सरफेसेस होती हैं दोनों तरफ रिफ्लेक्टिंग होती हैं, राइट। मतलब एक तरीके से ब्लैक बॉडी की तरह काम करती है। मैंने कहा अच्छा, तो इसमें कैसे, जरा कंसेप्ट की बात की जाए, क्या बोलते हो, कंसेप्ट बताऊं? तो कंसेप्ट पहले सिखाऊंगा, फिर इस कोटिंग का मतलब सिखाऊंगा और सारी चीजें समझोगे कि कैसे हो रहा है काम। तो आइए जरा शुरू करते हैं उस धमाकेदार क्वेश्चन को जिसकी बातचीत मैं कर रहा हूं, लेकिन उसके लिए छोटा सा एक एजम्पशन ले लेते हैं ताकि कैलकुलेशन हो जाए थोड़ी आसान, है ना। क्या कि मान लेते हैं, लेट अस अज्यूम कि हमारा जो ये सैटेलाइट है वो है गो, ये है हमारा सैटेलाइट चंद्रयान, ये है हमारा सैटेलाइट चंद्रयान, और ये है गोल गोल गोला। और अच्छा ओके, तो ये है कहानी। तो अब इसको हमने मान लिया कि इसके अंदर लगे हुए हैं कई सारे इक्विपमेंट्स, है ना, जो लगातार इस सेंसर्स को ले रहे हैं, इधर का डेटा उधर का डेटा एनालाइज कर रहे हैं। तो अंदर मशीनरी है जो काम कर रही होगी, अंदर सॉफ्टवेयर हैं जो काम कर रहे हैं, अंदर प्रोसेसर्स हैं जो काम कर रहे हैं। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, बोल बोल बोल, पक्का। अच्छा क्या हुआ, आपने कहा सर वो अंदर यहां पर एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन है, यहां प्रोसेसर यूनिट्स हैं जो सिग्नल्स भेज रही हैं, सिग्नल्स ले रही हैं, सिग्नल एनालाइज कर रही हैं, डेटा डिफाइन कर रही हैं और इंस्ट्रक्शंस भी दे रही हैं और इसरो से कनेक्ट होकर इंस्ट्रक्शंस ले भी रही हैं। तो ऐसे बहुत सारे काम इसके अंदर चल रहे हैं जो है हमारा सैटेलाइट। तो इसके अंदर जब ये काम चलेंगे तो भैया जब काम होगा तो हीट तो प्रोड्यूस होगी। सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के हिसाब से अगर कोई वर्किंग होगी तो कुछ ना कुछ तो इजेक्ट हो ही जाएगी हीट, और वो हीट अगर इजेक्ट होगी तो भैया वो यहां आएगी। तो अब उन्होंने क्या बोला, पहला क्वेश्चन बड़े सिंपल तरीके से सुनिएगा कि जब सैटेलाइट, ये है वैक्यूम स्पेस, क्वेश्चन को बहुत ध्यान से समझना है क्योंकि हम एक एक चीज को समझाएंगे, कोई क्वेश्चन लिखकर नहीं लाया हूं, बिल्कुल आराम से समझेंगे। बोला गया है कि when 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 satellite is isolated in space, its surface temperature, its surface temperature is not. Assume no heat loss, या ऐसे बोल देते, assume vacuum temperature to be zero kelvin. अच्छा सर, जीरो केल्विन वैक्यूम का टेम्परेचर मान लिया। आपसे बताया, पूछा गया find find rate of heat production, rate of heat production inside, इसके अंदर find rate of heat production inside satellite. ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया पहला। ये चंद्रयान है, इसकी सरफेस का टेम्परेचर टी नॉट दिया गया है और ये टेम्परेचर कांस्टेंट है, इसकी रेडियस आपको आर दे दी और बोला गया है assume surface of satellite to be a black body. मान लीजिए कि वो एक ब्लैक बॉडी है ताकि हम कुछ एजम्पशन के साथ काम कर लें। आपने कहा सर बहुत अच्छी बात। अच्छा, इस पर बेस I N P H O का भी क्वेश्चन आएगा बहुत बढ़िया वाला, लेकिन पहले बेसिक सिखा देता हूं ताकि फंडामेंटल तो सीख जाए, फिर एक बवाल और करेंगे, ठीक है ना। तो पहले फंडामेंटल क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं, जरा इनको बहुत ध्यान समझना। आपने कहा ब्लैक बॉडी है मान लेते हैं, तो इसका कितना टेम्परेचर होगा और temperature, uh, surface, uh, surface temperature T naught is constant, ये भी आपको मानना है। टी नॉट जो है वो कैसा है बेटा, कांस्टेंट। चलो भाई जल्दी शुरू हो जाओ, कितने लोग मुझे आंसर बताने वाले हैं जरा ध्यान से बता दो भैया, क्या है आपके मन में आ। आपने कहा सर सरफेस का टेम्परेचर टी नॉट मेंटेन्ड है, सरफेस का टेम्परेचर टी नॉट मेंटेन्ड है, इसका मतलब यहां से कुछ हीट निकल रहा होगा या नहीं निकल रहा होगा। बेस्ड ऑन रेडिएशन आपको बताना है, बेस्ड ऑन रेडिएशन आपको बताना है कि क्या यहां से कुछ हीट बाहर निकल रहा होगा या नहीं निकल रहा होगा। आपने कहा सर अगर सरफेस का टेम्परेचर टी नॉट और ये एक ब्लैक बॉडी की तरह बिहेव कर रहा है तो हम बोल सकते हैं by Stefan's law, by Stefan's law हम क्या बोल सकते हैं, बाय स्टीफेंस लॉ हम बोल सकते हैं कि यहां से कुछ ना कुछ हीट लॉस हो रही होगी, and that is rate of heat loss is nothing but sigma A temperature of the surrounding या temperature, temperature of the body की पावर 4। तो आपने कहा सर ये होगा रेट ऑफ हीट एमिशन। मैंने कहा यस बिल्कुल होगा। और क्या कोई हीट आ रही होगी, क्या कोई हीट इसके ऊपर गिर रही होगी? तो आपने कहा सर ये तो स्पेस जीरो कैल्विन पे है, मतलब आने वाली हीट भी जीरो होगी, क्योंकि हमको बोल दिया गया है कि वैक्यूम को जीरो कैल्विन पे मान। बहुत कम टेम्परेचर होता है, ऐसा नहीं कि एग्जैक्टली जीरो होता है, but temperature is very very less, तो हम एज्यूम कर लेते हैं कि वो जीरो कैल्विन के बराबर है। तो आपने कहा सर अगर ये टेम्परेचर कांस्टेंट है तो इसका मतलब जितनी हीट यहां से जा रही होगी उतनी हीट जाएगी। टेम्परेचर कांस्टेंट रखना है, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट रखना है मतलब नेट हीट लॉस कैसा होगा? अरे सुनाओ यार जल्दी से, नेट हीट लॉस कितना होगा? आप बोलेंगे नेट हीट लॉस जीरो हो जाएगा, तो इसका मतलब अंदर से जो हीट प्रोड्यूस हो रही होगी वो ये यहां पर जो हीट होगी D Q by D T जो यहां पर प्रोड्यूस हुई होगी वही यहां से रेडिएट हो रही होगी, वही यहां से एमिट हो रही होगी, तभी ये टेम्परेचर कांस्टेंट हो सकता है। तो आपने कहा सर इसका बहुत सिंपल सा मतलब हो गया कि rate of heat production, rate of heat production, rate of heat production, rate of heat production, rate of heat production is nothing but just sigma A into T naught की पावर।
क्या ये समझ में आता है? अरे कोई परेशानी, कोई शंका, कोई आशंका किसी तरीके की? आपने कहा सर बहुत अच्छा। अब मैंने इसका सेकंड स्टेप आपसे बोला। अब मैंने कहा मैंने थोड़े से challenge, now this is covered, अब इसी सैटेलाइट को कवर कर दिया गया। किससे कवर कर दिया गया? आपने कहा सर इसको कवर कर दिया गया टू आर रेडियस से, एक black body, it is covered with, इसकी रेडियस आर है और इसकी रेडियस कर दी गई, तो इसकी सरफेस भी ब्लैक बॉडी थी और ये भी एक ब्लैक बॉडी इसके ऊपर लगा दी गई, एक हॉलो स्फीयर। तो now satellite is covered with a hollow spherical black body. Assume internal process to be same, तो जो अंदर यहाँ प्रोसेसर चल रहे थे वो सेम है, मतलब रेट ऑफ हीट प्रोडक्शन जो यहाँ था वो वही है, उसमें कोई चेंज नहीं आया, बस इसको ढक दिया गया। तो अगर इसको ढक दिया गया, अगर इसको ढक दिया गया तो क्या होगा? तो क्या होगा? टेम्परेचर ऑफ द सरफेस में कोई चेंज आएगा क्या? तो आपने कहा सर हो सकता आ जाए। तो मैंने कहा मान लेते हैं कि टेम्परेचर ऑफ द सरफेस हो गए टी वन और टी टू। बाहर का ये वैक्यूम है, ये टेम्परेचर है जीरो केल्विन। आपने कहा सर बहुत सुंदर, क्या बात है, क्या बात है। आप सोचो ढकने की कहानी समझाने जा रहा हूं कि जो रैपिंग हमने की क्या फायदा, layer by layer by layer by layer by layer by layer wrapping का मतलब क्या है, हम क्यों करते हैं चंद्रयान में लेयर बाय लेयर रैपिंग। तो आइए जरा ध्यान से समझ। तो जब हम एक ऊपर एक और लेयर लगा देते हैं, अभी मैंने यहां पर इसकी रेडियस को टू आर लिया हुआ है, we can change it with any, uh, R plus delta R also. तो आपने कहा सर यहां पे अगर हमने रैप कर दिया तो क्या होगा? आपने कहा सर अब हीट यहां से निकलेगी, इससे जाके टकराएगी, इसका कुछ टेम्परेचर बढ़ेगा और कुछ यहां से हीट निकल के बाहर जा रही है और कुछ यहां की सरफेस से हीट रिफ्लेक्ट भी करेगी, क्योंकि अब ये हीट रेडिएट करेगा तो दोनों तरफ रेडिएट करेगा। तो ये क्योंकि ब्लैक बॉडी है तो जो हीट जाएगी उसको एब्जॉर्ब करेगा और अपने टेम्परेचर के करस्पॉन्डिंग कुछ हीट यहां से रिलीज करेगा। तो अब यहां पर आपके पास आने वाले हैं बहुत धमाकेदार कंसेप्ट, जरा ध्यान से, अब नजरें एकदम स्क्रीन पे होनी चाहिए और बिल्कुल दिमाग इधर से उधर डेविएट नहीं करना। मैंने आपसे क्या पूछा, क्या बोला, पहले चीजों को समझ, ठीक है ना, ताकि इस सारे पॉइंट को सम, बिल्कुल assume process inside satellite to be same.
Find temperature of both surfaces. ये आपका कहानी आ गई। अब पहले समझना कि क्या-क्या होने वाला है। मैंने पहला क्वेश्चन, बेटा इसका टेम्परेचर, अब आपने कहा सर हम जब भी पूछेंगे तो सर जब आप ढकोगे तो अचानक से यहाँ से हीट जाएगी फिर आएगी, कुछ होगा, सर हमें कैसे बताएं, पता नहीं क्या हो रहा होगा। मैंने कहा देखो बेटा जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, जब भी आपसे कुछ भी पूछा जाता है तो आपको एक बात हमेशा ध्यान रखनी है, और वो क्या? आपने कहा सर वो एक छोटी सी पॉइंट ये है, एक छोटा सा पॉइंट, और वो है कि भाई फिर इसके ऊपर हमने पहना दी, अब ये हीट यहाँ से जाएगी बाहर निकल। कैलकुलेशन हमेशा जो रैंडम है उस पर नहीं होती, कैलकुलेशन और ऑलवेज डन एट, पहली चीज समझना, कैलकुलेशंस आर, और ये सबसे बड़ा कंसेप्ट है, calculations are always done at steady state. और आपने कहा स्टडी स्टेट का मतलब होता है कि अब ना T one and T two both will constant. पहले इन दो चीजों को पहले समझो, दिमाग में लेकर आओ कि सर अब ऐसा नहीं कि टेम्परेचर बढ़ रहा होगा घट रहा होगा, जो कुछ होना होगा वो हो गया होगा, एक मोमेंट के बाद सब कुछ स्टैटिक हो जाएगा, रुक जाएगा, इक्विलिब्रियम मेंटेन हो जाएगा। स्टडी स्टेट का मतलब थर्मल इक्विलिब्रियम अचीव कर लिया गया है, तो एक हीट का फ्लो होगा जो जा रहा होगा और इनके टेम्परेचर मेंटेन हो चुके होंगे, अब टेम्परेचर में कोई बदलाव नहीं होगा। तो कैलकुलेशंस जब भी हम बात कर रहे हैं तो हम उस दौरान की बात नहीं कर रहे हैं जब वो हीट क्या उसका टेम्परेचर चेंज हो रहा है, हम उस समय की बात कर रहे हैं जो स्टेडी स्टेट अचीव हो चुकी है, मतलब T one T two constant हो चुकी है। तो अब आपने कहा अगर T one T two constant हो चुके तो यहां से हमारे पास कंसेप्ट क्या-क्या आते हैं, पहले कंसेप्ट समझना। कंसेप्ट ये आता है, कंसेप्ट नंबर वन कि net heat, net heat radiated और absorbed by both the surface, दोनों सरफेस से इज वो जीरो होंगे। और कंसेप्ट नंबर टू यहां पर आता है बेटा, मैं यहां लिख रहा हूं इसको, heat will be radiated from surface continuously. भैया हीट जो होगी वो तो कंटीन्यूअसली जा ही रही होगी, तो हीट लगातार रेडिएट हो रही होगी, लेकिन इक्विलिब्रियम आ चुका होगा कि जितनी हीट जा रही होगी उतनी हीट आ रही होगी, तो नेट हीट जो होगा वो जीरो होगा। इसका मतलब ये नहीं कि रेडिएशन बंद हो गया, इसका मतलब ये नहीं कि एब्जॉर्प्शन बंद हो गया, इसका मतलब ये है कि जितना जा रहा है उतना आ रहा है। तो जब भी हम कैलकुलेशंस की बात कर रहे होते हैं कि यहां पर कितना टेम्परेचर होगा, तो हम स्टेडी स्टेट की बात करते हैं। आपने कहा सर बिल्कुल ठीक बात है, मैंने कहा बहुत अच्छी बात है बेटा। तो अगर हम यहां पर बात करें तो वी कैन वेरी सिंपली से, तो आइए चलिए जब इसकी कैलकुलेशन की बात करते हैं और इन कंसेप्ट को अप्लाई करते हैं, ये तो हमने पहले ही लिख लिया है। अब जरा हम यहां पर कंसेप्ट की बात, तो सबसे पहला सबसे पहला बिल्कुल बेसिक तौर पे अगर सीखोगे तो बिल्कुल आसानी से हर एक चीज समझ में आएगी और कोई चैलेंज कहीं से कहीं तक का नहीं है। पहली चीज आपने कहा सैटेलाइट के अंदर जो हीट प्रोड्यूस हो रही है वो तो सेम है, आपने कहा यस सर, सैटेलाइट के अंदर हीट जो प्रोड्यूस हो रही है। तो अब रेट ऑफ हीट प्रोडक्शन, जरा ध्यान से नजरें ऊपर, ये तो अपनी ब्लैक बॉडी, इसको लिखेंगे बीबी की माइंस, ये हो गए अपना बीबी, और इसका आउटर सरफेस भी बीबी है, आपने कहा यस सर। इसके पास कितनी सरफेस, आपने कहा इक्की और दुक्की, क्योंकि हॉलो है तो अंदर बाहर दो सरफेस होंगी, मतलब दो सरफेस से हीट रेडिएट हो रही है। सबसे पहले हीट यहां से चली, आपने कहा चली, हर दिशा में चली, आपने कहा चली, यस, ये चारों दिशाओं में यहां से हीट निकली, और ये dQ by D T कहां पहुंचा, इस सरफेस पर पहुंचा। ये प्रोडक्शन जो dQ by D T का है, जो अंदर प्रोड्यूस हो रही है, वो हमने पहले वाले में निकाल लिया कि dQ by D T जो प्रोड्यूस हो रही है वो किसके बराबर है, वो है sigma A into T naught की पावर फोर के बराबर है। वो किसके बराबर है, sigma A into T naught की पावर फोर के बराबर है। It is equal to sigma A into T naught की पावर फोर। आपने कहा सर हाँ बहुत सही। अब अगर मैं यहां पर बात करूं मेरे बच्चों, जरा ध्यान से देखना, सेकंड एस्पेक्ट, मैंने कहा देखो भैया हीट यहां से गई, यहां से गई, यहां से गई, हर तरफ चली गई। यस सर, बिल्कुल हर तरफ निकली हीट। अब अगर ये हीट हर तरफ निकल के गई है, जरा हमको क्या सर यहां से बाहर निकल आ रही हो, क्या इक्विलिब्रियम स्टेज पर अगर मैं तो हीट सबसे बाहर वाली सरफेस से, ये T1 ये T2, तो इस सबसे बाहर वाली सरफेस से जो हीट बाहर निकल के गई होगी, इसका एरिया, क्योंकि ये 2A हो गया, तो अगर इसका एरिया A था तो A बराबर पाई आर स्क्वायर, तो इसका एरिया हो जाएगा A बराबर पाई इंटू टू आर का स्क्वायर।
इसको लिख सकते हैं फोर पाई आर स्क्वायर. तो ये एरिया हो गया फोर ए, बाहर वाला एरिया ए नॉट अगर मैं लिख दूं, इसको फोर ए लिख सकते हैं। ये हो गया sigma four A into T two की पावर फोर। तो मतलब जो नेट हीट इस पूरे सिस्टम से बाहर जा रही होगी वो कितनी होगी? आपने कहा sigma four A into T two का, क्योंकि सिस्टम के बाहर का टेम्परेचर टी टू और इसका एरिया हो गया फोर ए। और आपने कहा अगर स्टेडी स्टेट है, इसका मतलब इस पूरे सिस्टम पर जितनी हीट पैदा होगी उतनी बाहर निकल जाएगी, क्योंकि टेम्परेचर को कांस्टेंट रखना है। तो सबसे पहला concept number one, net heat produced equal to net heat lost. आपने कहा सर बिल्कुल सही, तो प्रोड्यूस कितनी होगी? आपने कहा sigma A into T naught की power four, it should be equal to sigma four A into T two की पावर फोर। आपने कहा ए और सिग्मा ए और सिग्मा कैंसिल, टी टू बराबर हो गया टी नॉट बाई फोर, और यहाँ अगर आप देखेंगे तो बाई रूट टू आ जाएगा, क्योंकि इसका अंडर रूट के अंदर फोर टाइम्स होगा। It is defined as T naught by. तो सबसे पहला आंसर मेरे पास निकल के आ गया टी टू का in a single line, concept number one के एप्लीकेशन। अब कंसेप्ट नंबर टू के करस्पॉन्डिंग टी वन और निकाल। तो अब आपने कहा सर ये तो हमने जब पूरा सिस्टम मान के कर लिया, जैसे हम एनएलएम वगैरह में नहीं करते, एक सिस्टम मान लिया कि कितना नेट फोर्स निकाला और कितना एक्सीलरेशन आया, बीच में क्या हुआ हमें फर्क ही नहीं पड़ता, टोटल मास तो F net upon total mass ये कर देते हैं, अपना काम हो जाता है। आपने कहा सर बात तो सही कह रहे हो, लेकिन अब सर अंदर का निकालना है तो मतलब मुझे इस इस सरफेस को स्टडी करना पड़ेगा। आपने कहा यस सर। तो अब आते हैं नेक्स्ट पे, और अब हम बात कर रहे हैं सरफेस नंबर वन की। तो जरा आइए जरा सरफेस नंबर वन की बात हम लोग जरा ध्यान से करते हैं। इसको इधर का हटाते हैं, ये एरिया फोर ए हो चुका है। अब यहां पर सरफेस नंबर वन की बात, और सरफेस नंबर वन की बात करने में आपको दो चीजों का बहुत ध्यान देना है, और वो क्या है बेटा? और वो बात है सरफेस वन पर हीट कहां कहां से आएगी। तो अब आप मुझे बताएं सरफेस वन के द्वारा, इसको मैं सरफेस वन बोल रहा हूं, ठीक है, तो सरफेस वन के द्वारा जो हीट निकाली गई वो कौन सी है? वो कुछ इस तरीके से बाहर निकली। तो अगर मैं बात करता D Q by D T emitted, बेटा ध्यान से सुनना, एमिटेड जो इसने निकाली बाई सरफेस वन, वो क्या हो गई? आपने देखा सिग्मा ए, इसका टेम्परेचर टी वन है तो टी वन की पावर फोर ये हीट इसने निकाली।
और यहां पर सेकेंड पॉइंट आता है, इसने कितनी हीट एब्जॉर्ब की। इसका अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो इसके द्वारा एब्जॉर्ब की गई हीट को भी हमें समझना पड़ेगा। तो आपने कहा सर इसने एब्जॉर्ब हीट की एक अंदर से जो आ रही थी, तो भैया ये हीट आई तो इसी के पास है, तो इसका मतलब एक हीट जो इसने एब्जॉर्ब की वो तो sigma A into T naught की पावर फोर, जो इंटरनल है, जो अंदर से आ रही है। और सर, सर ये आउटर सरफेस भी तो यहां की तरफ हीट रेडिएट करेगी, आपने कहा करेगी। ये सर अब यहां पर आएगा चैलेंज जो मैंने कल आपको समझाया था कि अगर बॉटल को आप छोटे फ्रिज में रखें, अपने छोटे फ्रीजर में रखें या एक आइसक्रीम वाले बड़े रेफ्रिजरेटर में रख दें, उसके द्वारा एब्जॉर्ब की गई हीट किसके एरिया पे डिपेंड करती है? क्या इसके द्वारा जो हीट यहां पर आएगी वो हीट इसके ऊपर जो आ रही होगी यहां से यहां पर, उसका एरिया किस एरिया पे निर्भर करेगी हीट एब्जॉर्प्शन, या जो इसकी सराउंडिंग है इसके द्वारा आने वाली हीट जो इस पर रेडिएट करेगी वो किस एरिया पर निर्भर करेगी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है समझना कि plus D Q by D T absorb by surrounding, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसी कंसेप्ट को जरा ध्यान से देखिएगा। इसको अगर मैं लिखूं तो लिखूंगा sigma area of the body, इसका area into temperature of the surrounding, T two की power four, and this is sigma A into T naught की, this is net heat absorb. अब आपने कहा सर इसमें थोड़ी बात नहीं समझ में कि सर ये आपने ए क्यों लिया। मैंने कहा अच्छा चलो इस पे थोड़ी सी बात मैं आपको और समझाता हूँ, जरा ध्यान समझना, फिर मैं इन दोनों की कैलकुलेशन भी करके दिखाऊंगा, ठीक है ना। लेकिन पहले इसकी छोटी सी बात को समझना। आपने कहा क्या बात समझनी है, मैंने कहा देखो भैया अभी जुड़े हुए हो ना, ध्यान से समझते रहना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, बहुत मजा आने वाला है। अब अब आ रहा है असली गेम, अब जी ये असली गेम खेलने जा रहे हैं हम लोग। अब मैंने कहा बेटा, मैंने कहा यार एक बात बताऊं, जितनी हीट इस सरफेस से निकलेगी क्या सबकी सब इस यहीं आएगी? क्या ऐसा नहीं हो सकता कुछ हीट ऐसे निकल के वापस इसी के पास चली जाए? तो अब यहां पर क्या पॉइंट आता है वो समझिए कि यहां से जब हीट निकलती है तो हीट यहां से निकल रही होती, वो सारी की सारी इसी पर नहीं आ जाती, कुछ निकल के वापस इसी सरफेस पर आती। आपने कहा मतलब, मैंने कहा देखो अगर मैं आपसे पूछता D Q by D T heat emitted, जो हीट निकाली किसने, इनर सरफेस ने, जो अंदर वाली सरफेस ने हीट निकाली वो कितनी, तो आपने कहा सर इनर सरफेस का एरिया अगर मैं देखता तो ये होता four A into T two की पावर फोर। आपने कहा यस सर।
लेकिन अगर मैं आपसे पूछता कि dQ by dt absorbed, जो हीट एब्जॉर्ब हुई किसने, बाय सरफेस वन, जो इस सरफेस वन ने एब्जॉर्ब की, आपने कहा सर वो होती sigma A into T two की पावर फोर। तो आपने कहा बाकी बची बची हुई हीट गई कहां? तो आपने कहा सर इसने खुद से खुद गोली मार ली है। क्या बोलोगे सर? अब जैसे जैसे एग्जांपल थोड़ा गंदा एग्जांपल, लेकिन बात समझना, गंदा एग्जांपल थोड़ा सा गंदा। जैसे अपन समझते ना, अपनी आर्म पिट्स में सबसे ज्यादा पसीना आता है, क्यों? हमारी हीट यहां से निकली और यहीं चली गई, आपस में ही हीट एक्सचेंज कर रहे हैं, बाहर नहीं जा रही। अब आपको फेस पर ज्यादा पसीना नहीं दिखेगा, कहां दिखेगा? जहां पर आप ऐसे करते तो यहां पर, जहां आप ऐसे करते तो यहां पर। क्यों? कि सर यहां से हीट निकली यहां पहुंच गई। ओहो ढूंढू, बात समझ में आती है क्या? तो ये हीट बाहर निकल के नहीं जा पाई, इसी के इसी में आ गई इससे, तो हमारी बॉडी से जो हीट रेडिएट हो रही वो आपस में एक दूसरे के पास आ जा रही, राइट। तो अब आप अगर सोचोगे तो यहां से जो हीट निकली वो वापस यहीं पर पहुंच गई। क्या कहानी समझ में आई क्या? तो खुद की हीट खुद को दे दी। तो जैसे आर्म पिट्स में अंदर हमारी बॉडी की हीट हमारी बॉडी ही एब्जॉर्ब कर लेती है, राइट। तो ये बॉडी की हीट बॉडी को ही प्राप्त हो जाती है, ये बात आपको समझनी है। आपने कहा सर बिल्कुल। इसका मतलब क्या हुआ कि सिग्मा इंटू थ्री ए जो यहां से बची हीट थी टी टू को, this amount of heat, this amount of heat absorbed by body itself. वो बोलो सारे कंसेप्ट यहां पर आ गए कि नहीं आ गए? एरिया का कंसेप्ट, सारे कंसेप्ट एक जगह पे। तो आपने बोला सर इतनी खुद से खुद को दे दी, मैंने कहा बहुत बढ़िया। तो अब यहां पर आपने कहा सर अब ये कंसेप्ट मेरा क्लियर है, तो मैंने कहा अब चलो यहां पर हम बात कर लेते हैं कि नेट हीट जो होगी वो जीरो होनी चाहिए। तो dQ by D T on surface one, तो आपने कहा सर इतनी आई, कितनी आई? सिग्मा ए टी नॉट की power four plus sigma A T two को मैंने लिखा है T naught by root two की power four, it should be equal to sigma A into one की power four. Sigma A sigma A sigma A cancel, और यहां से हम निकाल सकते हैं that T one it is nothing but five by four का फोर टाइम्स ऑफ रूट, ये टी नॉट बाई फोर हो जाएगा बेटा, जोड़ोगे तो five T naught by four, तो ये आपसे टी वन भी निकल, और एक लाइन में आपको सारी बातें भी समझ में आ गई। It is nothing big thing but is a very very important concept अगर आप देखेंगे, और इस कंसेप्ट को अगर आप चाहें तो प्रूफ भी कर सकते हैं।
यहां पर नेट हीट लॉस लिख के इससे इसके पास कितनी गई, वापस आएगी। तो T1 की वैल्यू को काउंटर चेक करना है आपको होमवर्क में। इस पर टोटल हीट कितनी आई सर, इससे बाहर गई sigma four A T two की पावर फोर, इससे अंदर गई sigma four A T two की पावर, तो टोटल हीट जो इससे निकली वो कितनी हो गई, sigma eight A into T two की पावर फोर। और सर ये हीट तो इसने खुद की खुद ही ले ली, तो ये खुद का सेल्फ एब्जॉर्प्शन, और प्लस जो हीट यहां से निकल के आई होगी वो इसको और मिली होगी। तो इस सरफेस पर एक यहां की हीट और एक खुद की हीट आ गई, तो टोटल निकलने वाली हीट बराबर टोटल आने वाली हीट, दोनों को आप ऐड कर देंगे तो आपका आंसर वापस से मैच कर जाएगा, आपका आंसर वापस से टैली हो जाएगा, और T1 और T2 का डायरेक्ट रिलेशन भी आप यहां से। And this is the phenomena of layer protection. यही लेयर प्रोटेक्शन का फिनोमिना हम लोग चंद्रयान पर यूज करते हैं, उसको हम लेयर बाय लेयर हेड करते हैं ताकि उसके टेम्परेचर को, उसकी एनर्जी को लॉस से बचाया जा सके। और आपने देखा कि जो टेम्परेचर पहले टी नॉट था, अब वही टेम्परेचर बढ़ के फाइव टी नॉट, मतलब देखो टेम्परेचर थोड़ा सा इंक्रीज हो गया कि नहीं हो गया। तो अब क्या हुआ, सरफेस का टेम्परेचर बढ़ गया, मतलब सरफेस के अंदर हमने एनर्जी को और कन्फाइंड किया, के अंदर की एनर्जी को हमने और अपने यूज पर्पस पर लेके आ सकते हैं, लॉसेस को हम बचा सकते हैं। इसीलिए हम लेयर वाइज लेयर प्रोटेक्शन करते हैं ताकि अंदर की एनर्जी बाहर ना जाए और बाहर की आ, कोई भी एनर्जी अंदर भी ना आए। तो आउटर सरफेस पर भी हम रिफ्लेक्टर्स यूज करते हैं, नहीं तो सन की जब डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होगा तो भी ऐसा पॉसिबल है कि बहुत ज्यादा हीटअप हो जाए, बहुत ज्यादा हीटअप हो जाए। तो इसलिए हम उसके टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं just by wrapping up the Chandrayaan. तो होपफुली आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा, कंसेप्ट ऑफ चंद्रयान लैमिनेशन। तो आइए बच्चों, आज का जो सबसे बड़ा टॉपिक था, उम्मीद कर रहे हैं आपने यहां पर समझ लिया, and that is concept of Chandrayaan lamination. समझ में आया पक्का? तो बहुत ही शानदार। अब आइए आगे की तरफ बढ़ते हैं और हम लोग अपने thermal expansion फिनोमिना की तरफ चलते हैं। That is the next point of today's. और हम thermal expansion की चीजों को फंडामेंटल लेवल पे समझने की कोशिश करें। तो पहली क्या है, एक जो मिसकंसेप्शन बच्चों के अंदर होता है वो बड़ा ही गड़बड़ होता है कि रिलेट नहीं कर पा रहे हैं, समझ नहीं पाते हैं कि thermal expansion के तीनों चीजों का मतलब क्या है, है ना। तो पहले हर एस्पेक्ट को जरा ध्यान से समझिएगा कि लीनियर वैल्यूज का क्या मतलब है और किस किस तरीके से मतलब है हर चीजों का, वो जरा ध्यान से देखने की कोशिश। तो ये कंसेप्ट ऑफ thermal expansion, अब मैं उसकी थ्योरी पे तो नहीं जा रहा हूँ कि पार्टिकल ऑसिलेशन, उनकी पोटेंशियल एनर्जी और उनके असिमेट्रिक पोटेंशियल कर्व्स, इनके बारे में चर्चा नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो एक डिटेल्ड क्लास के अंदर होती है, तो डिटेल्ड क्लास तो अभी नहीं है, लेकिन मैं इनके कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स की आपसे बातचीत जरूर बता रहा हूँ तो आपको दिमाग में रखनी चाहिए। अगर किसी भी बॉडी को हीट किया जाता है, किसी भी बॉडी को हीट किया जाता है, तो उसकी लंबाई, चौड़ाई, मोटाई किसी में भी चेंजेस आ सकते हैं, राइट। अब कोई भी एक बॉडी है, जनरल बॉडी आपने ले ली, एक ही बॉडी, अगर आपने इस बॉडी को हीट किया क्या होगा, व्हाट विल हैपन, इस बॉडी का डायमेंशन थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, यही तो होगा, इतना बड़ा भी नहीं हो जाता, थोड़ा सा बड़ा। अब डायमेंशंस अलग-अलग तरीके से डिफाइन किए जाते हैं। जैसे अगर इसकी लंबाई L है तो इसकी लेंथ इंक्रीज होके हो जाएगी L plus L times alpha delta T। इस यहाँ पर अल्फा को बोला जाता है, यहाँ पर अल्फा को बोला जाता है, यहाँ पर अल्फा को बोला जाता है कोफिशिएंट ऑफ लीनियर expansion. तो अगर इसका टेम्परेचर T था और यहाँ का टेम्परेचर हो गया T प्लस डेल्टा T, तो ये इसकी हीट जो है वो इसका लंबाई को बढ़ा देगी। अगर इसका एरिया होगा A, तो इसका एरिया हो जाएगा A final, it is equal A plus A times beta delta T। और अगर इसका वॉल्यूम V रहा होगा तो वॉल्यूम फाइनल इंक्रीज करके हो जाएगा V plus gamma delta T। बात तो ठीक, राइट। तो इसका वॉल्यूम भी बढ़ जाता है, इसका एरिया भी बढ़ जाता है। हाँ, मास की हम बात करते हैं कि mass will remain same, mass same रहता है। तो अगर आपका टेम्परेचर इंक्रीज करता है तो उसके डायमेंशंस बढ़ जाते हैं। अब डायमेंशंस में बच्चों के मन में कई बार आता है कि सर लंबाई के यही वाली बढ़ेगी, मैंने कहा नहीं बेटा ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर इसकी चौड़ाई बी होगी तो इसकी चौड़ाई बढ़ के plus B times of alpha delta T के बराबर हो जाएगी। अगर इसका डायगोनल सी होता तो अगर इसका डायगोनल यहाँ से यहाँ तक का डायगोनल आप सी लिख देते, यहाँ का डायगोनल जो होता उसको लिखने के लिए आप सिंपल यूज करते C times alpha delta T. तो हर एक लेंथ जो है वो अल्फा के करस्पॉन्डिंग बढ़ेगी। तो distance between any two points will increase based on the alpha, that is called as the coefficient of linear expansion. Alpha को हम बोलते हैं coefficient of linear expansion. Similarly beta को हम बोलते हैं coefficient of areal expansion. Similarly gamma को हम बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूमेट्रिक। क्या ये बात समझ में आती है बेटा? देख लिया? किसी के मन में कोई चैलेंजेस?
कोई परेशानी? ठीक है, अब ये तो बेसिक बिल्कुल फंडामेंटल चीज हो गई, आपने कहा सर बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पर कैसे कैसे क्वेश्चंस बनते हैं, आइए क्वेश्चन के थ्रू इन सारी चीजों को समझते हैं। पहला क्वेश्चन आया कि three aluminium rod of equal length form an equal triangle ABC, taking mid point of rod BC as the origin, find increase in y coordinate of center of mass per unit change in temperature of the system. Assume the length of each rod is 2 meter and alpha of the aluminium is given as 4 root 3 plus into 10 की पावर माइनस सिक्स पर डिग्री सेल्सियस। तो जल्दी से आपको बेटा 60 सेकेंड का समय दिया जा रहा है, एक बार इसको फटाफट सॉल्व करिए ताकि हम लोग फिर इसको डिस्कस करें। सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा? सेंटर ऑफ मास सर यहाँ होगा। अरे बिल्कुल सही बात सर। अब एक्सपेंशन, अब ओरिजिन को मानना है, आपसे बोला गया origin, assume that the length of each rod is 2 and alpha, अगर ओरिजिन की बात की गई है तो कितना चेंज होगा वाई कोऑर्डिनेट में, ये पूछा गया। अब आपने कहा कि सर अगर ये एक्सपेंड होगा तो कैसा लगेगा? मैंने कहा देखो भाई ऐसा है, और अगर ये एक्सपेंड हो गया तो कुछ ऐसा लगेगा, ठीक है ना। मैंने कहा यस सर। तो हर एक लेंथ जो हो जाएगी वो बढ़ जाएगी, आपने कहा L plus alpha delta T हो जाएगी। सर इसका बेटा ध्यान से समझना, इसकी लेंथ ये भी तो इंक्रीज हो जाएगी, ये लेंथ होती कितनी? आपने कहा सर अगर मैं बात करूं तो लेंथ एओ की बात करूंगा तो ये एंगल 60 डिग्री, अगर इसकी लंबाई एल है, this is time है L sine of 60 degree, it is defined as L root three by two. और आप सभी को पता है कि जो सेंट्रॉइड होता है वो टू इस वन के रेशियो में डिवाइड करता है। तो अगर मैं इसके सेंटर को यहाँ पर डिफाइन करूँ, ओ ए बी सी हो गया, ओ बी हो गया, तो इसको मैंने एक्स लिख दिया, या इसको मैंने आ, सेंटर को मैंने वाई से डिफाइन कर दिया, वाई डिस्टेंस जा रही है, तो अगर वाई डिस्टेंस पर होगा तो वाई डिस्टेंस कितनी होगी, L into root three by two into one by three, इसको लिखा जा सकता है L by two root, this is the Y of the centre of mass initial. Final क्या हो जाएगा? आपने कहा सर लेंथ बढ़ के L plus alpha delta T हो गई है तो इसकी डिस्टेंस भी बढ़ जाएगी, तो Y centre of mass final कितना हो जाएगा? आपने कहा सर बिल्कुल सिंपल कंडीशन। देखिए कई बार इसमें सोचने के लिए बहुत बड़ा कुछ सोच लेता है आदमी, बट ये क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं, इसलिए मैं पहली चीज आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि these are really very very easy question, इसमें है नहीं। आपने कहा फाइनल कितना हो जाएगा? आपने कहा फाइनल हो जाएगा L upon two root three L final. L final कितना हो गया? आपने कहा L plus L alpha delta T.
upon two root, ये फाइनल हो गया। अगर आप चेंज की बात करोगे तो एल टू रूट थ्री से L two root three cancel हो जाएगा। आपसे बोला delta Y of centre of mass, centre of mass का वाई कितना हो गया, आपने कहा सर इससे इसको माइनस कर दिया, the answer comes out to be L alpha delta T upon two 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 root three. Two की वैल्यू दो दे दी गई है, अल्फा आपको यहाँ पे दे दिया गया तो दो अल्फा हो गया four root three into ten की पावर माइनस सिक्स। टेम्परेचर आपको प्रति यूनिट निकालना ही है, अपॉन टू या टू से टू चला गया, रूट थ्री से चला गया, ये हो गया चार गुणे दस की power minus six delta T, ये आपका आ गया डेल्टा वाई। आपसे पूछा गया है डेल्टा वाई पर यूनिट, तो अपॉन डेल्टा टी कर देंगे, आंसर आ जाएगा चार गुणे दस की power minus metre पर केल्विन, यूनिट हो जाएगी मीटर पर केल्विन। जल्दी से लिखिए बेटा फटाफट, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं, सिंपल बट अच्छा बेसिक तौर पे जल्दी सीखेंगे, जल्दी सीखेंगे, जल्दी सीखेंगे। बोला गया मेटल, मेटल रॉड और A of length 25 centimetre length expand by 0.05 centimetre when its temperature is raised from 0 degree Celsius to 100 degree Celsius. Another rod B of different metal of length 40 centimetre expands by 0.040 centimeter for the same rise in the temperature. A third rod C of 50 centimeter length is made up of piece of rod A and B and, and expanded by 0.03 centimeter on heating from 0 degree Celsius to 50 degree Celsius. Find the length of each of the composite. क्या पहले स्टेप से हम दोनों की अल्फा निकाल पाएंगे? पक्का है? आपने कहा सर बिल्कुल बात है। चलिए दो लेंथ जल्दी से डिफाइन करते हैं क्विकली, आप लोग अटेम्प्ट करना कोशिश करें, अटेम्प्ट चालू करें। पहली रॉड और मैंने ये बना दी दूसरी, ये इसकी लंबाई थी 25 सेंटीमीटर, तो इसके अंदर जो चेंज आ गया delta L that is L alpha delta, तो कितना हो गया? आपने कहा 25 सेंटीमीटर है, चेंज आया तो दोनों तरफ सेंटीमीटर सेंटीमीटर है, तो हमारे लिए कोई खास चैलेंज नहीं है। मैं ऐसे लिख दूं zero point zero five it is equals to twenty five into alpha delta T. Temperature कहाँ से कहाँ, जीरो से 100, मतलब हो गया 100, ठीक है। तो अल्फा बराबर कितना आ गया बेटा, इसको लिखा जा सकता है फाइव इंटू टेन की power minus two upon twenty five into ten की पावर टू। तो ये पचम पच्चीस, एक बटे पाँच यहाँ पर हो गया, एंड ये ऊपर चला जाएगा टेन का माइनस फोर, तो one by five into ten की पावर माइनस फोर, और एक बटे पाँच को लिखा सकता है जीरो पॉइंट टू, तो इसको लिख सकते हैं टू इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। तो हमको अल्फा वन, पहली रॉड का अल्फा मिल गया। इसमें क्वेश्चन आ चुका है, equivalent conductivity, equivalent, uh, coefficient of linear expansion, ये क्वेश्चन आपसे पूछ, और ये, uh, J, uh, NSEP level पे आ चुके हैं। ऐसा नहीं है कि, uh, आपको ये क्वेश्चन देख के इग्नोर करना है, बिल्कुल अच्छे से करना है। सेकंड का निकालो अल्फा फटाफट जल्दी से।
अब यहाँ पर सेकंड, ये रॉड कितनी दी गई, आपने कहा 40 सेंटीमीटर। अब ये 40 सेंटीमीटर की रॉड है, expands by 0.40 for the same rise in temperature, मतलब इसके लिए अगर मैं अल्फा टू की बात करूं तो डेल्टा एल यहाँ पर हो गया 0.04, it is equal to 40 into alpha two, alpha one लिख देते हैं, ये alpha two into delta T हो गया सेम 100, अल्फा टू बराबर हो जाएगा जीरो पॉइंट, इसको लिखा चार गुणे दस की पावर माइनस दो बटे चालीस गुणे दस की पावर, तो ये चार से चार चला गया और ये हो गया वन, तो वन इंटू टेन की पावर माइनस फाइव ये बन जाएगा। तो यहाँ से अल्फा टू की वैल्यू निकल के आ गई वन इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। अब क्या हुआ, अब बोला गया है length is made of the pieces of rod A and B, नहीं बताया कितना एंड टू एंड, लेकिन उसकी टोटल लंबाई दी गई है 50 सेंटीमीटर सी, तो इसमें एक एक्स होगा तो दूसरा 50 माइनस एक्स हो जाएगा। आपने कहा सर बहुत अच्छा। और उसका एक्सपेंशन हुआ 0.03 सेंटीमीटर और heating from 0 degree Celsius to 50 degree Celsius. क्या होगा लेंथ आपसे पूछा गया है, मैंने कहा चलो भाई आओ जोड़ते हैं, एक ये बना देते हैं और दूसरी यहां से आ गई, एक की लंबाई एक्स तो एक की लंबाई 50 माइनस एक्स। अगर ये इंक्रीज होगा तो ये कितना होगा, मतलब ये वन रॉड बोल देते हैं, ये टू रॉड बोल देते हैं, ठीक है ना। अगर ये होगा तो क्या हो जाएगा, x into alpha one into delta T, ये होगा तो कितना हो जाएगा 50 minus x into alpha two into delta T. और ये दोनों का मिला के जो एक्सपेंशन हुआ है वो कितना दिया गया है, 0.03 सेंटीमीटर, राइट। तो ये आ गया 0. पॉइंट। अब आपने कहा सर टेम्परेचर का चेंज कितना, आपने कहा टेम्परेचर का चेंज यहां पर हुआ है 50 डिग्री सेल्सियस, तो आपने टेम्परेचर का चेंज भी यहां पे बना दिया 50 डिग्री सेल्सियस। तो आपने कहा बिल्कुल सही बात है। तो अल्फा वन और अल्फा टू की बात कर लेंगे तो यहां पर अल्फा वन की वैल्यू पुट कर देते हैं, एक्स इंटू अल्फा वन हो गया अपने पास टू इंटू टेन की power minus five into delta T हो गया fifty plus fifty minus x into alpha two हो गया टेन की power minus five into delta T वापस से हो गया fifty, it is equal to zero point zero, ठीक है ना। <clears throat> तो अब हम यहाँ पर सारी वैल्यूज को कैलकुलेट करते हैं, इसको 0.03 को लिख सकते हैं तीन गुणे दस की पावर माइनस दो, ठीक है ना। तो अब हमारे पास क्या क्या हो गया, यहां से 50 कॉमन, 10 की और माइनस फाइव कॉमन, यहां पर बच गया two x plus fifty minus x, ये तो इधर हो गया, यहां हो गया multiplied by fifty multiplied by ten की power minus five, it is equal to तीन गुणे दस की पावर माइनस माइनस दो से चला गया, तीन बच गया। आपने कहा सर बिल्कुल ठीक है, 50 और यहाँ पर टू एक्स तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस एक्स, तो ये टू एक्स और फिफ्टी माइनस एक्स कितना हो जाएगा बेटा ये? Fifty plus x into fifty into ten की power minus three, it is equal to three. अब यहाँ से हम वैल्यूज़ को आ, निकालते हैं तो अपने पास वैल्यूज़ यहाँ से निकल के आ जाएंगी, इधर की तरफ चला जाएगा टेन की पावर थ्री, सौ और पाँच यहाँ पर आ जाएगा पचास plus x, it is equal to ten को minus two, three hundred by five, तो पाँच से ये चला गया छः पंचे तीस साठ, तो fifty plus x equal to sixty. यहाँ से एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई टेन सेंटीमीटर, तो दूसरा वाला हो जाएगा forty centimetre, fifty. This is the answer my friend. Rod का कॉम्पोजिशन हमने यहाँ पे निकाल लिया। किसी के मन में कोई परेशानी, कोई शंका, कोई आशंका हो तो कैलकुलेशन डन। जल्दी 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 है भैया। NSEP का इंपॉर्टेंट है क्या सर? सिलेक्शन ऐसे नहीं होता NSEP. NSEP का सिलेक्शन जेई एडवांस से भी टफ है। कुछ लोग बड़े तुर्रम खा बन के घूमते रहते हैं कि NSEP जेई मेन से नीचे का सब्जेक्ट हो जाता है, जेई मेंस अगर हो जाएगा उसका लेवल जेई मेन से नीचे घंटा। तो जिन्होंने दिया दिया नहीं होता है ना, जिन्होंने दिया नहीं होता है ना, तो ऐसा लग रहा होता है। मैं आपको बहुत ईमानदारी से बता, NSEP बच्चे ने निकाला, मैंने किसी बच्चे को ऐसा नहीं देखा जिसका NSEP निकाला हो और उसने जेई में धमाल ना मचा। NSEP level one की बात करो, I am not talking about INPH, I am talking about साढ़े तीन सौ बच्चे जो NSEP में सेलेक्ट होते हैं वो जेई एडवांस फोड़, आप देख लीजिए। एक्सेप्शंस मतलब मैं ये नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मिलता ही मिलता मैक्सिमम बच्चा, मतलब मैं, मैंने तो किसी को नहीं देखा, कोई एक्सेप्शन निकल गया तो निकल गया, मैंने नहीं देखा, मैं ये बोल रहा हूँ। ये एग्ज़ाम हल्का नहीं है, ये करियर डिफाइन कर देता है। इसकी तैयारी करके हर बच्चे का करियर डिफाइन। NSEP, NSEC आप किसी भी मतलब कोई एक सब्जेक्ट को पकड़ के आप चलते हैं और NSEP qualify करते ही आपके मन में जागरूकता आ जाती है ना सब्जेक्ट के प्रति, कि आपसे फिर गलती होने की संभावनाएं, गलतियां, ये सब चीज़ें, you started enjoying the subject. तो अगेन बहुत धमाकेदार सब्जेक्ट है, बहुत धमाकेदार चीज़ें हैं, तो बड़े धमाकेदार तरीके से इंजॉय करना है, धमाकेदार तरीके से करना है और देखना है बहुत बेहतरीन हो।
ठीक है ना? तो आइए चलिए शुरू और आज की कहानी को ज़रा समझने की कोशिश करते हैं। तो अब नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट एग्जांपल है एक छोटा सा कि वायर ऑफ क्रॉस सेक्शन दिया फोर इंटू टेन के और minus four metre square, modulus of elasticity दिया गया दो गुणे दस की पावर ग्यारह and length one metre, stress between two vertical rigid pole, mass of one K G is suspended at its middle, calculate the angle it makes with the horizontal. अब ये कंसेप्ट एक ऐसा है जो आपका इलास्टिसिटी से डिफाइन हुआ है। मैंने सोचा क्योंकि अब कुछ क्वेश्चंस आपको इलास्टिसिटी के मैं यहाँ पर एक दो बार कर रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में कुछ बातें बैठ जाए, क्योंकि अभी मैं आगे थर्मल इलास्टिसिटी को यूज करने जा रहा हूँ। तो एक छोटा सा क्वेश्चन इस ताकि मैं आपको उनके आगे की बातचीत बता सकूँ, ठीक है ना। ये एक रॉड है, तो हिंज किया गया है दो पॉइंट्स के बीच में। अब क्या हुआ, क्रॉस सेक्शन एरिया देखिए, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी दे रखा है, आपने कहा सर दे रखा है। अब क्या किया, बीच में टक को टांग दिया, टक, क्या होगा, ये थोड़ा सा टिल्ट। पॉइंट मास है तो टिल्टिंग हमेशा जब भी मानेंगे, अगर पॉइंट मास है तो टिल्ट हमेशा माना जाता है। अगर एक ये पॉइंट मास है बच्चे तो टिल्ट हमेशा इस तरीके से मानते हैं कि वहां पर बेंडिंग नहीं, एक स्ट्रेट लाइन बन रही होगी, एक ऐसे टांगा गया होगा मास को। तो अब ये मास अगर यहां पर बैलेंस्ड है तो जब रस्सी नीचे आई होगी, मान लीजिए रस्सी यहां से वाई डिस्टेंस नीचे आ गई, और तो इन दोनों रस्सियों के अंदर एक टेंशन फोर्स अराइज हुआ होगा, और जिस टेंशन फोर्स के कारण इनका एक कंपोनेंट ऊपर की तरफ आएगा जो इसके मास को बैलेंस कर रहा होगा। अगर देखा जाए तो बहुत सिंपल कंडीशन है, that is two T cos theta, अगर जिधर मैंने थीटा लिया हुआ है that should be equal to M. आपने कहा सर बात तो सही। अब चैलेंज आता है कि टी कैसे निकाला जाए। तो आपने कहा टी आया क्यों, कारण क्या है? आपने कहा सर कारण है कि अगर मैं यहां पर देखता हूं तो लेंथ को अगर मैं यहां से एल और इसको एल मान लूं, ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, क्योंकि लेंथ एक थी तो, तो मैंने टू एल बराबर वन मीटर लिखा है ताकि थोड़ा सा मैं आसानी से आपके सामने लिखता चलूं। एल के टर्म्स में लिखूंगा फिर क्योंकि कॉमन एंगल, तो आप बोला सर अब इसकी लंबाई, तो आपने बोला under root of L square plus Y, इसकी लंबाई कितनी हो गई, आपने लिखा under root of L square plus Y. क्या ये बात दिखाई पड़ रही है? अब इसकी लंबाई कुछ बढ़ गई, और अगर इसकी लंबाई कुछ बढ़ गई तो अपने मन में कैलकुलेशंस आती हैं कि सर इसकी लंबाई में कितना चेंज आएगा and what is the change the length. अब चेंज इन द लेंथ निकालना बड़ा चैलेंज कि अगर मैं रेगुलर मेथड के थ्रू जाऊं तो मैं क्या लिखूंगा सर, डेल्टा एल जो चेंज होगा that is under root of L square plus Y square minus L, यही तो लिखेंगे। फिर इसको कैसे करें, कैसे सोचे? मैंने कहा देखो बेटा इसको लिख सकता हूं L square plus Y square की होल पावर वन बाई टू, आप लिख सकते हैं। मैंने कहा इससे एल बाहर निकाल लें, एल बाहर निकालेंगे तो ये हो जाएगा वन प्लस ध्यान से देखते रहना, one plus Y by L का होल स्क्वायर और यहाँ पर हो गया, यहाँ पर हो गया इसका whole power one by two, ये हो गया एल। क्या ये दिखाई पड़ता है? माइनस किसके हो गया? एल के साथ। अब आपने कहा अगर मैं बाइनोमियल ले लूं तो क्या हो जाएगा, one plus two Y square upon L square, sorry तो one plus one by two into Y square upon L square minus L, ये वन से ये वन एल कैंसिल। अगर मैं यहाँ पर डेल्टा एल की वैल्यू निकालूं तो डेल्टा एल कितना निकल गया, आपने कहा नीचे वाला एल कैंसिल हो जाएगा, that is Y square upon, तो डेल्टा एल की वैल्यू जो निकल के आ जाती है that is defined as delta L की वैल्यू जो निकल के आ जा-, आ जाती है उसको हम बोलते हैं, uh, that is defined as, uh, Y square upon two. क्या ये समझ में, इसमें किसी के डाउट कोई जरा एक बार जल्दी से अप्रोक्सीमेट। तो आपको ही पता होता है सर यहाँ पर क्योंकि मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा है तो डेल्टा भी बहुत छोटा होता है, उसी करस्पॉन्डिंग हम ये अप्रोक्सीमेशन ले पाते हैं। आपने कहा डेल्टा एल निकल के आ गया तो टेंशन कितना होगा, आपने कहा sir by Hooke's law, Hooke's law क्या बोलता है, F upon A equals to gamma times of delta L upon, ये तो लिखते हैं। अगर हम यहाँ पर डेल्टा एल अपॉन एल की बात करें तो फोर्स कितना हो गया, आपने कहा T upon per unit area that is equals Young's modulus that is modulus of elasticity into delta L कितना हो गया, वाई स्क्वायर अपॉन एल स्क्वायर। अब दोनों चीज़ें अलग अलग हैं तो आइए चलिए वैल्यूज को पुट। और अगर मैं यहाँ पर कॉस थीटा की बात करता तो कॉस थीटा कितना होता, आप बोलते सर कॉस थीटा होता y upon under root of L square. अच्छा ये चूंकि होगा, अगर हम यहाँ पर देखें टू टी कॉस थीटा की वैल्यू जो कि एम जी को रिप्रेजेंट कर रही होगी तो क्या आ जाएगा बेटा, जरा ध्यान से देखिए, cos theta it is equal M into two, tension कितना हो गया, आपने कहा यंग्स मॉडल इनटू, बेटा ये ध्यान से देखें डेल्टा एल, तो डेल्टा एल की हमारे पास कितनी निकल के आ गई, Y square upon two L, तो हमारे पास टेंशन आ गया, ए का मल्टीप्लाई करेंगे तो Y into Y square Young's modulus, और ये हो गया Y square upon two L square into cos theta की वैल्यू अगर आप देखेंगे तो Y upon root of L square plus Y that is equal. अच्छा यहाँ पर हमसे पूछा क्या गया है, calculate the angle it makes with the horizontal, sorry ये मेरे को एंगल पूछा गया, ये वाला मैंने थोड़ा सा गलत थीटा मान लिया।
मेरे से थीटा ही पूछा गया है, तो अच्छी बात है कि हम थीटा की तरफ मेहनत करें। तो अब रादर देन हम थोड़ा सा लंबा खिंच गया है तो हमने कहा भाई चलो थीटा की तरफ सोच लेते, आओ भैया। तो आपने कहा सर मैं इधर की तरफ जाऊंगा तो वाई को कैलकुलेशन पे चला जाऊंगा, तो मैंने कहा वाई कैलकुलेशन से बेहतर है कि मेरे को जो थीटा पूछा गया मैं उसकी बात करूं। तो जो थीटा होगा वो इसके टर्म्स में कितना हो जाएगा? आपने कहा सर उसको लिखेंगे तो टू साइन अल्फा। बेटा अगर मेरे को ये अल्फा एंगल निकालना है मान लीजिए, तो थीटा और नाइन्टी माइनस अल्फा, तो two T sine alpha equals to M G हो। आपने कहा सर बिल्कुल सही है। और साइन अल्फा को अगर देखें तो साइन अल्फा बराबर क्या होता है? परपेंडिकुलर। तो आपने कहा ये सर परपेंडिकुलर, तो मुझे लेकिन साइन अल्फा की वैल्यू चाहिए, तो मैं अभी यहाँ परपेंडिकुलर नहीं डालता हूँ, मैं वहां वैल्यूज रिप्लेस करूंगा। तो मैंने कहा देखो टू टेंशन कितना आ गया, आपने कहा सर टेंशन की वैल्यू अगर मैं ध्यान से देखूं तो निकल के आ गया y into y square upon two L square, तो y into y square upon two L square into sine alpha that is equal. क्या ये बात समझ में? अब हमें y को अल्फा के टर्म्स में सोचना पड़ेगा ताकि हम इस वैल्यूज को इजीली कर सकें, ध्यान से देख सकें। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर ध्यान से समझने की कोशिश करें तो टू से ये टू कैंसिल, ये y बच गया, तो y square upon L square into sine alpha it is equal M G upon, यही हो गया बेटा सर, बिल्कुल यही हो गया। अब मैंने कहा एम जी कितना है, एरिया का मल्टीप्लिकेशन रह गया यहाँ पे, एरिया का मल्टीप्लिकेशन अपॉन में एरिया है, एरिया। तो अब अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो एम जी कितना दिया गया बच्चे हमको, एक किलो, आपने कहा टेन, ये हो गया टेन। एरिया कितना दिया गया बेटा हमको, फोर इंटू गया माइनस फोर, और ये दिया गया दो गुणे दस के पास ग्यारह, तो फोर इंटू टेन की power minus eleven into minus four multiplied by ये हो गया जाके अपना दो गुणे दस की पावर ग्यारह, दो गुणे दस की पावर ग्यारह। भाई साहब अब यहाँ दिमाग लगाने का, चार दूनी आठ, दस माइनस चार है और ये ग्यारह, माइनस चार और ग्यारह सेवन, ऊपर जाएगा टेन की पावर माइनस सेवन। तो आप अगर यहाँ पर देखोगे तो हो गया दस बटे आठ इंटू टेन की पावर माइनस सेवन। तो आपने कहा सर ये वैल्यू बहुत साइन अल्फा और y square upon L square अगर हम सोचें कि दस बटे आठ का करस्पॉन्डिंग कुछ वैल्यू आ रहा है, आपने कहा सर हाँ यार, हाँ तो ये दस बटे आठ के करस्पॉन्डिंग। मैंने कहा अब जरा ध्यान से घूरना, आपने कहा क्या? मैंने कहा देखो भाई एक चीज मुझे अल्फा निकालना, ये y है और ये l है और ये लेंथ है L square plus Y square. देखो यार इस कैलकुलेशन में अगर मैं सोचूं तो एक चीज बोल सकता हूं बाई अप्रॉक्सीमेट, और वो क्या है, That sine alpha y upon under root of L square plus y square. और चूंकि y, क्योंकि यहाँ पर एंगल बहुत छोटा दिखाई पड़ रहा है, y बहुत छोटा हो गया L के रिस्पेक्ट में, इज अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू। तो अगर मैं देखूं तो मैं इसको लिख सकता हूं ये साइन स्क्वायर अल्फा और ये हो गया साइन, अ, अल्फा और ये हो गया टेन, तो टेन की power minus six into one by eight. मैंने कहा देखो साइन क्यूब बन जाएगा, तो यहाँ से अगर मैं वैल्यू निकालूंगा साइन अल्फा की वैल्यू आ जाएगी एक बटे आठ into power minus six cube root आ जाएगा, करेंगे तो एक बटे radian. This is the starting में हम लोग <clears throat> तो वो this comes out to be sine alpha के वैल्यू आ गई एक बटे दो सौ। क्या ये बात समझ में आती है? जल्दी से देखो क्या ये बात मेरे बच्चों के मन में आती है, बैठ जाती है क्लैरिटी के साथ, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो भैया जल्दी से आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और धमाल को आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट एक और बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन चलते हैं। अ, बच्चे जरा ध्यान से देखना, एक और बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन तो आपको, अ, बैलेंस आउट करेगा इन thermal expansion. Isosceles triangle है, is formed with a rod of length L1 and coefficient of linear expansion alpha 1. For the base and the two thin rods of each length L2, the coefficient of linear expansion alpha 2 for the two pieces if the distance between the apex and the midpoint of the base remains unchanged as the temperature varied, show that. पहले क्या बोला गया, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसका with a rod of length L1, with a rod of length L1, बच्चा ध्यान से देखेंगे, ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया। आपने कहा यस सर ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया है। अब इसमें क्या क्या है, क्या क्या है, क्या क्या है। आपने कहा length L1 and the coefficient linear expansion alpha 1 for the base and the two thin rods of L2। देखो isosceles triangle is formed with a rod of length L1 and coefficient alpha 1 and for the base and the two thin rods of L2 with, ये तो हो गई अपनी L, ये भी हो गई अपनी L2 और ये हो गई अपनी। अच्छा सर फिर क्या हुआ? अब सर इन दोनों का expansion अल्फा 1 अल्फा 2 दिया, यस दिया। If the distance between the apex and the mid point of the base remains unchanged as the temperature varied, show that, अगर ये डिस्टेंस नहीं बदल रही, कौन सी, ये डिस्टेंस नहीं बदल। तो अगर ये डिस्टेंस नहीं बदल रही तो आपको बताना है कि क्या होगा कहानी। तो मैंने कहा देखो होगा क्या, ये थोड़ा सा इधर खिसकेगा, ये इसको थोड़ा सा ऐसे बना देते हैं कि कुछ आगे कैसे खिसका होगा, और ये रॉड्स की लंबाई भी थोड़ी सी बढ़ गई होगी, बट अपेक्स से दूरी नहीं बढ़ी होगी। तो फिनोमिना कुछ इस तरीके से हुआ होगा क्या, सोचा जाए तो ये ऐसे बढ़ा, बट उन्होंने क्या बोला, मिड पॉइंट टू बेस के बीच की दूरी नहीं चेंज हुई, तो बताओ क्या होगा। तो आपने कहा सर अगर मैं यहां पर बात करूं तो यहां पर अगर मैं फिनोमिना देखूं तो ये डिस्टेंस हो जाएगी L two plus L two alpha two delta T, और ये डिस्टेंस हो जाएगी L one plus L one alpha one delta T. आपने कहा सर एच कांस्टेंट है, आपने कहा यस सर एच कांस्टेंट। अगर एच कांस्टेंट है इसका मतलब इसका और इसका डिफरेंस, स्क्वायर का डिफरेंस कांस्टेंट रहेगा। जल्दी से लगा दो दिमाग, कर दो बवाल, देखो क्या आ रहा है आंसर। तो इसको सर दो मेथड्स हो। पहली चीज, अब यहां पर मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात समझाने जा रहा हूं, जरा एक छोटा सा हेडिंग डाल के लिख दें, छोटा सा सीक्रेट ज्ञान दे रहा हूं तुमको, और वो क्या है वो जरा ध्यान से। जनरली क्या होता है कि ये बहुत जगह काम आएगा। Generally expansion is negligible with respect to dimension given, ये बहुत नेग्लिजिबल होता है। तो we can use to find the relation, we can use error method. Find relation can use error differential method. आपने कहा कैसे, मैंने कहा जरा देखो ढूंढू। अब मेरे पास दो तरीके थे। पहला कि सर एल फाइनल पता चलता तो मैं लिखता एल टू का स्क्वायर माइनस एल वन का स्क्वायर, फिक्स रहेगा, ये कांस्टेंट रहने वाला है ना, इनिशियल के बराबर हो जाता, या इसको लिख देते एल टू फाइनल का स्क्वायर एल वन फाइनल का square equals to L two square minus L one. तो यहां पर हम बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन लगाते हैं और आंसर डायरेक्टली निकाल लेते हैं। एक ये बहुत बेसिक है, बट इसमें आपको बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन ठीक ठाक लेवल पे लेने पड़ते हैं, मतलब थोड़ा कैलकुलेशन लंबी हो जाती है, कुछ खास बड़ी बात नहीं। लेकिन अगर मैं इसी क्वेश्चन को ऐसे लिखता हूं, सर देखो एल वन का स्क्वायर एल वन बाई टू का स्क्वायर, हाँ, तो अगर मैं यहां पर लिखूं, मैं लिख सकता हूं एल टू का square plus L one square by four minus L one square by four, it should be equal to H. अब आपने कहा सर क्योंकि मुझे यहां पर पता है कि बहुत कम वेरिएशन होगा तो रिलेशन के लिए हम लोग डिफरेंशिएशन का सहारा ले लेते हैं। आपने कहा कैसे, मैंने कहा डिफरेंशिएट कर दो, तो लिख सकते हैं two L two into D L two minus, इसको लिखा जा सकता है two L one into D L one upon four, और एच कांस्टेंट है तो उसका डिफरेंशिएशन। ये एक बड़ा ही प्यारा मेथड हो जाता है कि अगर आप डिफरेंशिएट करके उनके रिलेशन को डिफाइन कर दें और डेरिवेटिव्स को साथ में लिख दें तो उससे हमें उनका रेट ऑफ चेंज का आइडिया लग जाता है, उससे हमें रेट ऑफ चेंज मिल जाता है। तो आपने कहा सर बिल्कुल ठीक है, तो यहां से अगर मैं डिफाइन करूं तो I can very simply say that L two into D L two minus L one into D L one by four should be equal to zero. अब डी एल टू मतलब change in L length, L two D L two कितना होगा, आपने बोला L two into alpha two delta T, और डी एल वन कितना हो जाएगा, आपने कहा L one into alpha one into delta T. तो आपने कहा सर जो छोटा, क्यों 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 क्यों, आपने कहा सर ये छोटे बहुत, इनको हम डीएल से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो जब हम डिफरेंशिएशन कर रहे होते हैं तो डीएल वैल्यूज को हम L two alpha two delta T और L one alpha two delta T के साथ काउंट करके कर सकते हैं। ये हमारे लिए बड़ा आसान हो जाता है, बड़ा सही हो जाता है। क्या ये क्लियर है? कोई परेशानी वाली बात तो नहीं, कोई शंका वाली बात तो नहीं? L two square into alpha two minus L one square into alpha one into delta T, it should clear. अब क्या हुआ, alpha two alpha one L two, यही तो खाना आपस में बराबर होने चाहिए, डेल्टा टी तो कांस्टेंट है, तो डेल्टा टी से delta T cancel by four जरूर यहाँ लिख दीजिए। अब हमारे पास क्या रिलेशन आ गया, आपने लिखा L two upon L one is equal one by four times alpha one upon alpha two का कर दीजिए रूट। हमको क्या रिलेशन चाहिए, ये proof L one upon L two, हमने एल टू अपॉन, ये हमारा रिलेशन करने के लिए आप यहां से ऐसे भी कर सकते हैं, बट वहां पर जैसे हमने पहले भी लिया था बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन, वो लेना पड़ेगा, उसके बाद वैल्यूज को करना पड़ेगा, फिर आप वहां से आंसर निकाल सकते हैं। मतलब that is also a possibility but not a very good way. अब यहां पर एक बड़ा अच्छा सा आता है, एक और छोटा सा आपको गुप्त ज्ञान देता हूं, game of centre of mass in thermal expansion. और इसके बाद हम लोग कुछ चर्चा और करने वाले हैं।
Thermal expansion पे अगर हम बात करें तो बेटा कैसे हम बातचीत करें, बहुत ध्यान समझना। जैसे आपसे बोला गया कि दो बॉडीज हैं बेटा, ये एक स्मूथ सरफेस पे रखा और अगर यहाँ पर ये सरफेस स्मूथ है, और इस पर एक और बहुत अच्छा क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे कि अगर स्मूथ नहीं होती वो वर्क भी होती। अब ये सरफेस स्मूथ रखी, इसके ऊपर यहाँ पर दो बॉडीज हैं, एक बॉडी वन लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये हो गई एक एल वन लेंथ की बॉडी, एक एक एल वन है, एक एल टू है। इसका एक का मास मैं एम वन मान लेता हूँ, एक का मास मैं, ठीक है, आपने कहा। अब क्या हुआ, दोनों को एक्सपेंड किया गया, दोनों जुड़े हुए हैं। तो आपसे पूछा गया कि ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है ये कहाँ डिस्प्लेस करे। ऑल सरफेसेस आर स्मूथ और कोई भी बॉडी कहीं पर भी कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा है, तो ये सारी सरफेस स्मूथ। और आपसे क्वेश्चन पूछा गया है find displacement of mid point और mid point sorry, find displacement of junction. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। अच्छा, कंसेप्ट हम लोग क्या यूज करने वाले हैं यहाँ पे? अब इसका कंसेप्ट हमारे पास हो गया, कंसेप्ट हमारे पास हो गया, अगर एफ एक्सटर्नल जीरो है, अगर एफ एक्सटर्नल जीरो है, कंसेप्ट की बात करें तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि अगर एफ एक्सटर्नल, मेरा एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, then we can very simply, हम सोच सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि अगर हमारा एक्सटर्नल फोर्स जीरो क्या होगा और कैसी होगी। तो आपने कहा देखो सर, अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो हो, कंसेप्ट हमारा बहुत सिंपल सा कंसेप्ट, अगर एक्सटर्नल फोर्स एफ एक्सटर्नल, अगर एफ एक्सटर्नल जीरो है तो हम लोग हैं क्या है क्या कि सर एक्सीलरेशन जीरो, तो velocity of centre of mass कौन, यहाँ पर जीरो है तो centre of mass remain at rest, तो सेंटर ऑफ मास मूव नहीं करेगा, ये बात ध्यान रखना, the centre of mass remains at rest.
अब जल्दी बताओ, स्टार्ट थिंकिंग, 60 सेकंड का समय लीजिए और इसको।
हाँ तो बच्चों अब इस वाले क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करें। मैंने जैसे आपको बताया कि वेलोसिटी है, तो अब मोस्ट प्रोबेबली आपने थोड़ा थॉट दिया, थोड़ा सोचा, थोड़ा समझा, है ना। अब जरा ध्यान से समझते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या चीजें हमें देखनी है। आपने कहा सर एक्सपेंशन होगा, ये पॉइंट है एक्स, आपने कहा सर बिल्कुल सही बात है। अब अगर मैंने इस पॉइंट को एक्स बना दिया तो इसका सेंटर ऑफ मास कहां होगा? आपने कहा सर इसका सेंटर ऑफ मास इसके एल बाई टू पर होगा, एल टू बाई टू पे, ठीक है ना। और इसका सेंटर ऑफ मास कहां पर होगा? आपने बोला L one by two. Sir centre of mass की अगर मैं टोटल पोजीशन की बात करूं तो वो सेम रहना चाहिए, है ना। आपने कहा सर बिल्कुल सही। अब मैंने बोला कि भाई मान लेते हैं कि ये जो पोजीशन है, इस पोजीशन जो इंटरसेक्शन पॉइंट है, ये मैंने बोल दिया एक्स बराबर जीरो। और जब ये एक्सपेंशन हुआ तो इसके अंदर कोई शिफ्टिंग आ गई। किधर की तरफ शिफ्टिंग आई? आपने कहा किसी एक तरफ मान लेते ताकि मेरी कैलकुलेशन आसानी से हो जाए। तो एक तरफ इस पूरी कैलकुलेशन को जरा ध्यान से करते हैं, देखिएगा जरा ध्यान से। अब ये वाला पॉइंट मान लीजिए पहले यहां था और ये कुछ शिफ्ट हो गया आगे की तरफ, मान लेते हैं इधर की तरफ शिफ्ट हो गया। तो अगर ये एक्स शिफ्ट हुआ होगा तो अब सेंटर ऑफ मास की लोकेशंस को डिफाइन करते हैं। और सिंपल कंसेप्ट क्या है कि नेट, नेट जो सेंटर ऑफ मास रहेगा हमारा वो सेम लोकेशन पे रहेगा। तो मतलब अगर ये वाला पॉइंट कुछ यहां आया होगा और अब इसकी लंबाई हो गई होगी L one plus L one alpha delta T, और इधर वाला जो दूसरा वाला पॉइंट है ये यहां पर आ गया होगा और इसकी लंबाई हो गई होगी L two plus alpha delta T. अब ये हो गया एक्स। अब ये एक्स डिस्प्लेस इस तरीके से हुआ होगा such that the displacement of centre of mass will remains zero. Centre of mass का डिस्प्लेसमेंट जो है वो जीरो हो जाए। तो आपने कहा सर इसका सेंटर ऑफ मास अब यहां होगा। तो आपने कहा अगर मैं ध्यान समझने की कोशिश करूं with respect to this, this point, तो अब यहां से सेंटर ऑफ मास की लोकेशन क्या हो गई? आपने बोला L one plus delta L one by two, यही तो हो गया। तो अगर मैं डिस्प्लेसमेंट ऑफ एम वन लिखता M1 का डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? तो आप बोलते कि सर देखो ये इस पॉइंट से total delta L1 by two shift हुआ होगा और ये x आगे आ गया, तो अगर ये x आगे आ गया तो इसका जो सेंटर ऑफ मास है उसका ओवरऑल डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ अगर मैं इस पॉइंट से सोचूं तो आपने बोला सर x माइनस करना पड़ेगा, तो delta L1 by two minus x. Sir ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ M1 हो गया, डिस्प्लेसमेंट ऑफ M2 कितना होगा? आपने कहा ये x इधर गया और ये आगे और चला गया, तो इसका मतलब ये हो जाएगा delta L2 by two plus x. और अब आप क्या बोलोगे sir net displacement should be zero. तो आपने कहा sir displacement of centre of mass क्या होता है? आप बोलोगे displacement of centre of mass होता है M one D one plus M two D two upon M one plus M two. क्या ये बात समझ में आती है? और अगर यही बेसिक इक्वेशन बन जाती है तो वी कैन वेरी सिंपली से हम इस बात को बोल सकते हैं कि m1 कितना हो जाएगा, आपने कहा m1 और डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे तो it is defined as delta L1 by two minus x plus M two into delta L two by two plus x divided by M one plus, ये जीरो हो जाएगा, तो ये नीचे वाला फैक्टर जो भी M one plus M two है ये इस रेशियो में ब्रेकआउट हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आती है? कोई चैलेंजिंग विषय तो नहीं। अब आइए हम लोग अपनी वैल्यूज को पुट करते हैं और आंसर्स को गेट कर लेते हैं। तो आपने कहा सर अगर मैं यहां से देखूं तो मैं लिख सकता हूं M one into delta L one by two minus x plus M two into delta L two by two plus x, it should be equal to zero. आपने कहा सर एक छोटी सी गलती हो रही है, क्योंकि सर दोनों के डिस्प्लेसमेंट की दिशा अपोजिट डायरेक्शन में है, तो एक माइनस साइन जरूर लगा लिया जाए, राइट। तो अगर मैं इसके सेंटर ऑफ मास की बात करूंगा तो सेंटर ऑफ मास कुछ इधर गया, तो इसका डिस्प्लेसमेंट इधर की तरफ हुआ है, तो इसका डिस्प्लेसमेंट पीछे की तरफ हुआ है, क्योंकि ये डेल्टा एल वन लेंथ जो बढ़ी वो इधर की तरफ बढ़ी, तो delta L one minus x लिखा है। तो यहां पर अगर मैं विद साइन बात करूं तो एक माइनस साइन लगाना ना भूलें, क्योंकि माइनस साइन की एक गलती हो जाएगी। क्या ये बात समझ में आती है? तो अपना सेंटर ऑफ मास इस लाइन से, इस वाली लाइन से delta L one by two shift हुआ है। तो अगर हम बात करें तो x माइनस और कर देंगे तो यहां से इस वाले पॉइंट से मुझे डिस्टेंस मिल जाएगी कितनी होगी, तो ये वाली जो डिस्टेंस, जितना ये डिस्टेंस शिफ्ट हुआ होगा L plus delta L one by two minus x, तो जो शिफ्टिंग हो जाएगी वो delta L one by two minus x, लेकिन किधर की तरफ, पीछे की तरफ शिफ्टिंग हुई, तो माइनस साइन जरूर लगा दें। ये मैंने यहां पर नहीं लगाया था, ये एक छोटा सा पॉइंट मिस हो गया, ये जरूरी इंपॉर्टेंट है। अब आपने कहा सर दोनों को इक्वेट कर देते हैं, तो M two into delta L two, delta L two को लिखा जा सकता है L two into alpha two into delta T by two plus x, it should be equal to, उधर चला जाएगा M one L one alpha one delta T by two minus M one, यहां पर ये एम टू एक्स हो जाएगा, यहां पर ये एम वन एक्स हो जाएगा, ये एक इधर आ जाएगा एक उधर चला जाएगा, तो यहां पर आ जाएगा M one plus M two into x, it is equal to, बेटा यहां पर ये माइनस में चला जाएगा M one L one.
ठीक है, M one L one alpha one delta T by two minus, ये फैक्टर इधर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, minus M two L two alpha two delta T by two, right. तो यहां से हम एक्स की ओर निकाल सकते हैं कि ये पूरा expression M one L one alpha one delta T common आ जाएगा, बाई टू कॉमन आ जाएगा, minus M two L two alpha two into delta T by two divided by M one plus M two, and this will be the correct वाला आंसर। तो अगर हम इसकी बात करें तो ये हमारे पास एक करेक्ट आंसर यहां पर बन जाएगा, जो हम लोग डायरेक्टली देख भी सकते हैं, समझ भी सकते हैं, और that is again a very important and very basic question. Clear होता है बच्चों? अब इसी क्वेश्चन को और बेहतर तरीके से पूछते हैं। अब क्योंकि यहां पर एक बड़ा इंपॉर्टेंट सा गेम जो आपको समझना है, और वो क्या है जरा ध्यान से देखिएगा। अगर हम इस, अ, फंडामेंटल क्वेश्चन की बात करें, इस फंडामेंटल क्वेश्चन की बात करें तो ये कुछ यहां पर गेम आ गया, दिस एंगल इज थीटा, और अगर ये एंगल थीटा, अब मैंने इसी गेम को बदल दिया बस थोड़ा सा। अब यहां पर एक रोप रखी हुई है एल लेंथ की, आपने कहा सर बिल्कुल रखी हुई है। अब यहां पर क्या हुआ बेटा कि आप ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, that is very again very important. अब यहां पर आपने बोला कि भैया इसकी लंबाई एल है, आपने कहा सर बिल्कुल ठीक है। इस सरफेस पर फ्रिक्शनल फोर्स म्यू है। Very very amazing question, one of the very good question. आइए जरा ध्यान समझना, इस पूरे क्वेश्चन को पहले ध्यान से समझेंगे। और आपसे बोला गया कि the, uh, rod is resting on the inclined plane. क्या बोला गया बेटा? Rod is resting on inclined plane. तो जो रॉड है वो रेस्ट कर रही है इंक्लाइंड प्लेन पर। आपने कहा सर बिल्कुल ठीक है। अब रॉड अगर एक इंक्लाइंड प्लेन पर रेस्ट कर रही है तो अब आपसे पूछा गया कि if temperature increased, if temperature increased, find location of point that remains stationary. जो रुका रहे, एक ऐसा पॉइंट बताइए जो रुका रहे। और अब पहली चीज आती कि सर अगर एक्सपेंशन होगा तो नेचर ऑफ फ्रिक्शन कैसे चेंज होगा, और नेचर ऑफ फ्रिक्शन चेंज होगा तो क्या कहानी होगी। आपने कहा सर देखो पहली चीज मुझे समझ में आती है कि जब ये एक्सपेंड होगी तो रॉड लंबाई में बढ़ेगी, लंबाई बढ़ेगी तो एक एक अगर एंड की बात की सोचो बेटा, ये वाला एंड पीछे बढ़ेगा और ये वाला एंड आगे बढ़ेगा। और अगर फ्रिक्शन को विरोध करना होगा तो बताओ फ्रिक्शन किधर लगेगा। तो आप क्या बोलेंगे सर जो ऊपर जाएगा उसको नीचे खींचेगा और जो नीचे जाएगा उसको ऊपर खींचेगा। आपने कहा बात तो सही कह रहे हैं सर, यही तो कहानी बनेगी। अगर यही कहानी बनेगी तो सारी चीज को समझना। तो आपने कहा सर अगर ये ब्लॉक रेस्ट पर है तो इसका ओवरऑल नेट फोर्स जो इसको नीचे की तरफ लाने के लिए जिम्मेदार होगा वो एमजी साइन थीटा, और फ्रिक्शन जो है वह एक तरफ ऊपर एक तरफ नीचे होगा। तो आपने कहा सर एक ऐसा पॉइंट होगा जहां फ्रिक्शन की डायरेक्शन चेंज हो रही होगी, मतलब वो पॉइंट एक रेस्ट कंडीशन को शो कर रहा होगा, क्योंकि यहां पर मुझे समझ में आ रहा है कि ये अगर मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश करेंगे तो जो इधर की तरफ बढ़ेगा उसको पीछे, जो इधर बढ़ेगा उसको अपोजिट फ्रिक्शन लगने की, तो इनकी टेंडेंसी ऑफ फ्रिक्शन इधर की तरफ हुई तो यहां पर फ्रिक्शन एक तरफ ऐसे लगेगा, इधर की तरफ फ्रिक्शन पीछे की तरफ। लेकिन सर ये डायरेक्शन कहीं ना कहीं तो चेंज होनी चाहिए। अरे सोचो और बताओ, क्या ये डायरेक्शन कहीं चेंज होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? Is there a location where this direction should get changed? तो आपने कहा सर हाँ यार, एक तो लोकेशन ऐसी होगी जहां पर ये कहीं चेंज हो रहा है। आपने कहा मान लेते हैं वो डिस्टेंस होगी एक्स। अब आपने कहा सर इस एक्स की दूरी कैसे डिफाइन की जाए? How exactly I can define कि इसके पहले तक इस कंडीशन में फ्रिक्शन पीछे की तरफ लगे, क्योंकि इधर का टेंडेंसी इधर, आ, इधर खींचने का होगा और इसका इधर की तरफ जाने का होगा, तो फ्रिक्शन पीछे लगेगा। इसको एफ आर वन बोल दिया, इसको एफ आर टू बोल दिया। तो एक्स किधर होगा? अभी तो अपन एक जनरल बात कर रहे हैं, लेकिन जनरली इधर का एक्स थोड़ा सा बड़ा रहेगा, क्योंकि जब अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा तो थोड़ा सा, क्योंकि इसमें कंसेप्चुअली कोई दिक्कत ना हो तो इसलिए थोड़ा सा इसको बना देते हैं। आपने कहा सर ये एक्स, आपने कहा अभी ऐसा क्यों बनाया? मैंने कहा चलो अभी समझा रहा हूं, जरा ध्यान से देखिएगा। ये फ्रिक्शन एफ आर वन पीछे लग गया, ये एफ आर टू इधर लग गया। क्या ये बात समझ में आती है? अब आपने कहा सर ये फ्रिक्शन जो लगेंगे वो किस तरीके से लगेंगे, इनका क्या जिम्मेदारी है? आपने कहा सर अगर रॉड रेस्ट पर है तो friction must balance this force, friction must balance this force. अगर रॉड रेस्ट पर है तो फ्रिक्शन को ये फोर्स बैलेंस करने देने चाहिए। आपने कहा सर बात ठीक है, बात समझ में आती है, जल्दी दिमाग लगाओ। F R one minus F R two, अगर ये लेंथ एक्स है तो यहां से निकलने वाला इतनी सरफेस का नॉर्मल रिएक्शन, जल्दी सोचो और बोलो सर यहां का नॉर्मल रिएक्शन एन वन और इधर का नॉर्मल रिएक्शन एन टू, सर ये एल लेंथ का है तो यहां से जो एन वन हो जाएगा वो सर इतने के वजन को संभाल रहा होगा, तो एन वन बराबर लिखेंगे M one G cos theta. आपने कहा सर एम वन क्या हो गया? आपने कहा ये हो जाएगा मास ऑफ एक्स लेंथ। क्या मैं लिख सकता हूं it is mass of x length? आपने कहा सर बिल्कुल लिख सकते हैं, this is simply called as mass of x length. क्या ये लिखा जा सकता है? तो आपने कहा सर अगर मैं लिखूं तो मैं लिख सकता हूं it is M total M by L into x into g cos theta. Sir N two क्या हो जाएगा? आपने कहा सर एन टू की बात करेंगे तो ये m two g cos theta हो जाएगा, और अगर मैं एम टू की बात करूं तो वो हो जाएगा mass of L minus x, तो m by L into L minus x into g cos theta. This is N two and this is N one. अब आपने कहा सर बात तो समझ में आ रही है। मैंने क्या कहा? मैंने कहा देखो भैया F R one minus F R two, क्योंकि ये स्टेशनरी रहेगा, it should be equal to M one g sine theta. Single line, all problem solve, खत्म, ऑल प्रॉब्लम सॉल्व एक लाइन में। अब जरा जल्दी से आप लोग अप्रोच करें, लिखना शुरू करें। तो एफ आर वन जो ऊपर की तरफ लग रहा था वो हो गया M by L into x into g cos theta. हाँ थीटा अपने को दे रखा है, अगर यहां पर कैलकुलेशन की बात करें 37 डिग्री ले लेंगे, minus M by L multiplied by mu, M by L into L minus x into g cos theta multiplied by mu, it should be equal to M one g sine, या m g sine theta, M one g लिखना, एम टोटल मास को एम माना है तो एम जी साइन थीटा, ये भी हो जाएगा एम जी साइन थीटा। तो M G M G M G cancel हो गया। अब अपने पास क्या बच गया, म्यू अंदर चला गया तो म्यू को बाहर आ गया, यहां हो गया साइन ऑफ थीटा और ये हो गया म्यू अपॉन में एल बाहर आ गया, यहां हो गया x cos theta minus L upon L. तो बेटा यहां पर ध्यान से देखना, एल पूरे मैंने बाहर ले लिया है तो यहां पर हो गया माइनस का L plus x cos theta equal to sine theta. तो यहां पर आ जाएगा two x cos theta it is equal to L sine theta. ये एल इधर चला गया अपॉन का म्यू, ठीक है ना। तो अब यहां पर बात करेंगे तो एक्स बराबर हो जाएगा L upon two mu sine theta upon cos theta मतलब टेन थीटा। तो from here we can get the value of x कि वो पॉइंट जो मूव नहीं करेगा वो क्या कंडीशन रखेगा, हम यहां से इजीली डिफाइन कर सकते हैं। This is one of the very very amazing question and this is again a very important FYQ. This is very important FYQ. This is very very important FYQ. अब इसी पर बेस्ड हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और बड़ा ध्यान से जरा उसको समझिएगा। मैंने कहा अगर यही गेम मैं पलट दूं और टेम्परेचर डिक्रीज कर दूं तो क्या होगा। जरा इतना लिखो और जल्दी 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 से जल्दी बताने की कोशिश कर जाओ कि अब क्या होगा अगर यहां मैं टेम्परेचर डिक्रीज की कंडीशन लगा दूं, then what will happen, what will happen. तो जल्दी से एक छोटा सा क्वेश्चन यहीं पर डिफाइन कर रहे हैं कि अब यहां पर ये रॉड ये वापस से एक इंक्लाइन प्लेन बन गया और इस इंक्लाइन प्लेन के ऊपर हमने एक रॉड को रख दिया, ये रॉड होगी। अब क्या हो गया, rod is resting on plane, again condition is same, rod is resting on plane and temperature is decreased. अब टेम्परेचर को डिक्रीज किया गया और जैसे ही टेम्परेचर को डिक्रीज किया जाएगा रॉड सिकुड़ने की कोशिश करेंगे। अब आपसे पूछा गया find the point that will remain rest, find point that will remain rest. तो अगर टेम्परेचर टी से टी माइनस डेल्टा टी कर दिया तो क्या होगा, ये आपसे पूछा गया है। जरा सब बच्चे ध्यान से देखें और बताएं। ठीक है, चल, जल्दी से दिमाग लगाओ फटाफट। अब होगा तो फ्रिक्शन की दिशाएं अपोजिट हो जाएंगी, जल्दी कैलकुलेट करो बेटा। हाँ तो बच्चों अब जल्दी से बताओ, अगर सोचा अगर यही कंप्रेशन होता तो क्या होता, तो आप बोलते सर इधर वाले पॉइंट की टेंडेंसी इधर जाने की और इधर वाले पॉइंट की टेंडेंसी इधर, बोलो टेंडेंसी कैसी उल्टी हो जाती। तो मतलब सर अब नीचे वाले पोर्शन पर इधर की तरफ फ्रिक्शन इधर लगता और इधर की तरफ फ्रिक्शन पीछे लगता। तो अब आपने कहा सर फ्रिक्शन अपोजिट हो जाते। और सोचने की बात तो यही है सर कि फ्रिक्शन अगर अपोजिट होते तो बिना कैलकुलेशन के अगर कोई बच्चा चाहे तो इसका आंसर भी बता सकता है कि अब एफ आर वन इधर होगा और एफ आर टू इधर होगा। तो सर अब मान लीजिए कि वो पॉइंट कुछ यहां कहीं पर भी आया एक्स डिस्टेंस पर, तो अब क्या होगा सर, अगर एक्स डिस्टेंस पे पॉइंट आया तो इधर वाला हो गया एल माइनस एक्स, वापस से पूछा जाए एक्स की वैल्यू क्या होगी, तो अब बोलेंगे सर अब एफ आर टू को बड़ा होना पड़ेगा और वापस से कहानी वही हो गई F R two minus F R one, it should be equal to M G sine theta. तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आप डायरेक्टली भी सोच सकते हो कि सर डिफरेंस बहुत बड़ा कुछ नहीं होगा, जो एक्स यहां से आया था इधर की तरफ वो एक्स अब उल्टा हो जाएगा और वो आ जाएगा उधर की तरफ। तो मतलब अगर यहां से एक्स की वैल्यू मान लीजिए, आ, दो मीटर आती है तो उधर से आएगी एल माइनस टू मीटर्स, क्योंकि अब उल्टा वाला बड़ा होना पड़ेगा तो जस्ट अपोजिट हो जाएगा, F R one F R two आपस में एक्सचेंज हो जाएंगे, तो एक्स और एल माइनस एक्स भी एक्सचेंज हो जाएंगे। आप वैल्यू डालो और आंसर निकालो। क्या ये बोलो जल्दी से, बेसिक सा पॉइंट दिमाग के अंदर क्लियरली बैठता है। क्या सोच ओलंपियाड लेवल पे पहुंच रही है? Are you able to reach and think up to Olympiad level? क्या पहुंच पा रहे हैं? किसी के मन में कोई परेशानी का विषय तो नहीं है?
मैं आपने कहा सर बहुत बढ़िया है बात, तो मैंने कहा चलो फिर थोड़ी सी कहानी और बढ़िया सी करते हैं। बोला गया था apparatus shown in the figure consists of four glass columns connected by horizontal sections. The height of the two central column B and C, बोला गया है two central column B and C, आपको बहुत ध्यान से देखते रहिएगा। The height of two central column B and C are 49 centimeters each. The two outer column A and D are open to the atmosphere. The A and C are maintained at a temperature of 95 degrees Celsius, while the column, uh, B and D are maintained at, uh, 5 degrees Celsius. The height of the liquid in A and D are measured from the baseline are 52.8 and 51 centimeter respectively. Determine the coefficient of thermal expansion of the liquid. Liquid का coefficient of, uh, thermal expansion बताना है। एक apparatus दिया है, चार डंडी। कंसेप्ट सबसे पहले, सबसे पहले बताना है कंसेप्ट, फिर चालू करेंगे आगे की कहानी। जल्दी से चालू कर दो कंसेप्ट की कहानी बेटा, जल्दी से आ जाइए, शुरू कर दें भैया कंसेप्ट सबसे पहले। हाँ तो बच्चों अपने को क्या दे दिए गए, चार कॉलम। दिमाग कैसे लगाना है भैया, चार कॉलम है। अब यहां पर फ्लूइड भी थोड़ा यूज होगा, योग सर ने पढ़ाया था, और थोड़ी सी कहानी thermal expansion की, क्योंकि डेंसिटी वेरिएशन होता है। तो कैसे काम करेंगे, आपने कहा सर देखो 95 डिग्री सेल्सियस और दो टेम्परेचर, मतलब ये बी वाला कॉलम ये वाला है ना, तो यहां से लिक्विड है, ये ये लिक्विड ऐसे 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 लिक्विड है ना। तो अब यहां पर इसको मेंटेन किया जा रहा है। तो आपने कहा सर अगर हम इसको मेंटेन कर रहे हैं और यहां पर हाइट आपको, क्योंकि आपको क्लियरली बोला गया क्वेश्चन में कि फोर ग्लास कॉलम्स है, मतलब हमें एक एक कॉलम को एक एक नाम दे देना, ए बी सी और डी, ये चार कॉलम, ठीक है ना। हॉरिजॉन्टल अगर हम बात करें तो उसको हम कॉलम की तरह काउंट नहीं कर रहे हैं, connected by the horizontal sections, इनको हॉरिजॉन्टल सेक्शन से जोड़ा हुआ है। तो अगर हम बात करें तो किसी भी एक जगह पर अगर हम यहां लिखें तो इसको बोलते हैं मैनोमेट्रिक इक्वेशन। क्या बोलते हैं बेटा, मैनोमेट्रिक। तो अगर ये 95 डिग्री पे मेंटेन है तो यहां पर डेंसिटी अगर रो होगी तो यहां पर भी डेंसिटी रो होगी, यहां पर डेंसिटी अगर रो डैश होगी तो यहां पर भी रो, रो डैश होगी, क्योंकि टेम्परेचर के करस्पॉन्ड डेंसिटी वेरी करती है, हम सभी को पता है। तो जल्दी से आके जरा एक बार छोटा सा छोटा सा छोटा सा सीक्रेट वाला ज्ञान ले लो। सीक्रेट वाला ज्ञान क्या बोलता है कि सर देखो अगर thermal expansion की बात करें, बहुत ध्यान से, बहुत, तो इसको पहले ऐसे लिखेंगे thermal expansion इन लिक्विड। जल्दी से ज्ञान ले लें फटाफट, thermal expansion इन लिक्विड।
Thermal expansion in liquid. और अगर हम लोग thermal expansion इन लिक्विड की बात करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा V बराबर V naught one plus gamma delta T. आपने कहा सर बिल्कुल सही बात है। और अब अगर हम यहां पर बात करें तो हम यहां पर बोल सकते हैं कि सर अगर मैं डेंसिटी रो की बात करते हैं तो इसको लिख सकते हैं मास अपॉन वॉल्यूम। तो डेंसिटी की वैल्यू अगर रो डैश की बात की जाए तो m अपॉन वॉल्यूम हो गया V naught one plus gamma delta T. तो इसको मैं लिख सकता हूं रो नॉट की वैल्यू अगर हम देखें तो m अपॉन we not थी, तो बा-, बाद में जो डेंसिटी रो डैश हो जाएगी तो rho dash equals to rho naught, m upon V naught को रो नॉट लिख सकते हैं, और ये ऊपर जाएगा तो by one minus gamma delta, या फिर आप लोग उसको ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि हमको पता है ये वैल्यू बहुत छोटी होती है तो बाय बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन उसको इस तरीके से लिख देते हैं। ये वैल्यू आपको हमेशा पता होनी चाहिए। मैंने कई बार बोला है कि gamma delta T is very very small, ये बहुत स्मॉल क्वांटिटी होती है, it is very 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 small. तो आपने कहा सर बिल्कुल सही बात है। तो अगर हम यहां पर देखें तो हम लिख सकते हैं rho is equal to rho naught one minus gamma delta T. तो ये होती है डेंसिटी का variation with the temperature. Temperature के साथ डेंसिटी का वेरिएशन किस तरीके से होता है वो हम यहां पर देख सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है ना। तो अब अगर हम यहां पर बात करें तो यहां पर क्या हुआ, आपने कहा सर देखो मैनोमेट्रिक इक्वेशन लगाते हैं, यहां से चलते हैं, ये ओपन टू द एटमॉस्फेयर, आपने कहा यस सर पी नॉट से चलते हैं। चलो भैया सर चलते हैं पी नॉट से, कैसे चलेंगे? मैंने कहा भैया अंदर घुसेंगे, हाइट के साथ चलते हैं तो यहां पर हो जाएगा pressure P naught plus rho g H, H यहां पर कितना है, एच ए लिख देते हैं फॉर द टाइम बीइंग, है ना। यहां से यहां हॉरिजॉन्टल कोई एक्सेलरेशन नहीं है, अगर हॉरिजॉन्टल में कोई एक्सेलरेशन नहीं होता तो किसी तरीके का प्रेशर चेंज नहीं, तो यही प्रेशर यहां पर। अब यहां से यहां आएंगे तो यहां से यहां आएंगे तो प्रेशर कितना हो गया, आपने देखा P naught plus H rho H A rho g minus H B rho dash g. आपने कहा ये यहां का प्रेशर हो गया। हॉरिजॉन्टल में चलेंगे प्रेशर सेम यही वाला, यहां का प्रेशर सेम यही वाला, आपने कहा सर बहुत अच्छा। अब जब वापस नीचे उतरेंगे तो ये प्रेशर फिर बढ़ेगा, तो नीचे जाएंगे तो प्रेशर कितना हो गया, P naught plus H A rho g minus H B rho dash g, और यहां पर अब एच सी आ जाएगा, एच सी रो जी। आपने कहा सर बहुत अच्छा। और अब यहां से ऊपर जाएंगे तो वापस से इस जगह पहुंचेंगे और यहां का प्रेशर हमें पता है पी नॉट, तो यहां का प्रेशर ऊपर का प्रेशर आपस में बराबर होना चाहिए। तो आपने कहा मैनोमेट्रिक इक्वेशन हम लिख सकते हैं, और मैं यहां पर डायरेक्टली लिख रहा हूं P naught plus H A rho g minus H B rho dash g plus H C rho g minus H D rho dash g, it should be equal to P naught. तो पी नॉट से पी नॉट कैंसिल, सभी में जी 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 और जी ये कैंसिल हो जाएगा। आपने कहा पूरे का जी कैंसिल, तो यहां पर आ गया एच ए और रो साथ में और एच डी एच सी का रो साथ में, तो H A plus H C into rho, it should be equal to H B plus H D into rho dash. तो अगर अब हम यहां पर देखें बेटा तो मैं लिख सकता हूं रो और रो डैश, तो H A plus H C, तो ए का है 49 और नहीं, ए का है 52.8 और बी और सी की हाइट है 49, तो एच ए हो गया 52.8 प्लस 49, ये हो गया डेंसिटी रो पे, that is equal to H B हो गया 51 प्लस 49, ये हो गया रो डैश। अब टेम्परेचर के करस्पॉन्डिंग चेंज की बात कर लेते हैं, तो ये डेंसिटी अगर हमने रो डेंसिटी 95 पे मानी है, रो डैश 5 डिग्री सेल्सियस पे मानी है, तो मैं एक को स्टैंड मान के काम कर लेता हूं। और आप सभी को पता है कि रो डैश रो की वैल्यू थोड़ी कम होगी, और अगर हम यहां से देखें तो हम ये देख सकते हैं कि ये वैल्यू ज्यादा है, ये वैल्यू थोड़ी कम है, इसका मतलब रो छोटा होगा और रो डैश बड़ा होगा। और मुझे ये दिखाई भी पड़ रहा है कि यहां का टेम्परेचर ज्यादा है, जहां का टेम्परेचर ज्यादा वहां का वॉल्यूम ज्यादा और डेंसिटी कम होगी, वहां का वॉल्यूम ज्यादा और डेंसिटी कम होगी। तो from here we can very simply say 52.8 plus उनचास तो हो जाएगा इक्यावन, एक सौ एक दशमलव आठ into rho, it should be equal to इक्यावन उनचास सौ, सौ इंटू रो डैश। तो अब यहां पर हमारे पास वैल्यू निकल के आ गई rho dash, it is equal to rho into 101.8 upon 100। And from here we can very simply say कि भैया जो रो होगा, ये रो की वैल्यू क्या होगी, तो यहां पर लिख सकते हैं रो डैश, क्योंकि ये वैल्यू थोड़ी सी कम हो जाएगी, राइट। तो अब हम किसी को लिख दें तो रो डैश बराबर क्या लिख सकते हैं, रो, क्योंकि यहां पर टेम्परेचर 95 का वेरिएशन है तो 90 डिग्री का चेंज है, तो मैं बोल सकता हूं कि density rho dash it is equal to nothing but rho into 1 plus gamma delta T, right. तो हम यहां से बात करें तो हम लिख सकते हैं डेल्टा टी हो गया 90 डिग्री सेल्सियस या 90, तो रो डैश बराबर rho into 1 plus gamma into 90। Now we can put the value in the situation that rho dash को मैं लिख सकता हूं rho into 1 plus rho into 1 plus gamma into 90। बेटा याद रखिएगा हमने यहां पर प्लस साइन क्यों लगाया है, क्योंकि यहां पे टेम्परेचर घटा है। बच्चा इस बात को ध्यान से समझना, this is very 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 important कि यहां पर डेंसिटी रो है, यहां पर रो डैश है, तो रो डैश का अगर टेम्परेचर बढ़ता तो 5 से 95 होगा तो रो होगा, तो रो बराबर अगर मैं लिखता तो मैं माइनस साइन का उपयोग करता। यहां पर मैं वेरी इन दोनों के बीच में कर रहा हूं, तो जहां पर टेम्परेचर ज्यादा होगा वहां डेंसिटी कम होगी। मेरे प्यारे बच्चों इसको थोड़ा सा ध्यान रखना, कोई कंफ्यूजन नहीं हो। रो है density at five, uh, ninety five degree Celsius और रो डैश है एट 5 degree Celsius, ठीक है ना। तो अगर टेम्परेचर बढ़ता और 95 की बात करते तो rho at 95 degree Celsius it is equal to rho at 5 degree Celsius into 1 minus 90 delta T, और सॉरी गामा इंटू 90, ठीक है ना। तो ये जो है ये याद रखिएगा कि हमारे पास रो एट 95 डिग्री सेल्सियस इसको हमने रो लिया है और रो एट 5 डिग्री सेल्सियस को मैंने रो डैश लिखा है, ठीक है ना। तो वहाँ से ही ये वैल्यू है, किसी को कंफ्यूजन हो तो पंचानवे और पांच से जरूर देख लें ताकि ये दिमाग में रहे कि सर आपने यहाँ पर प्लस का फॉर्मूला क्यों यूज कर लिया और यहाँ पर माइनस का फॉर्मूला क्यों यूज कर लिया, क्योंकि वहां पे हमने रो डैश की बात की थी, तो रो डैश की वैल्यू अगर आप निकालोगे तो ये इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, ठीक है ना। कोई परेशानी वाली बात तो नहीं, बहुत सिंपल, इसको नीचे लेके जाओगे और मल्टीप्लाई करोगे, डेरिवेटिव ले लोगे, सॉरी बाइनोमियल लगा दोगे तो प्लस साइन आ जाएगा। तो 1 plus gamma into ninety degree it is equal to rho into एक सौ एक दशमलव अस्सी बटे सौ, यहाँ से इससे ये कैंसिल हो गया, gamma into ninety it is equal to, one plus gamma it is equal to one zero one point eight zero upon hundred, minus कर देंगे तो gamma into ninety it is equal to one point eight zero upon hundred, minus one हो गया तो, और यहाँ से अगर आप गामा की बात करोगे तो one point eight upon ninety into hundred, तो नाइन से नाइन टू जा तो जीरो पॉइंट टू, तो टू इंटू टेन की पावर माइनस फाइव, तीन एक minus four, sorry, and from here we can calculate the value of gamma. और ये हमारे पास गामा की वैल्यू जो है वो निकल कर आ जाती है दो गुणे दस की पावर माइनस चार प्रति डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब बोला गया है toluene liquid of volume 300 centimetre cube at 0 degree Celsius contained in a beaker and another quantity of toluene of volume 110 centimeter cube at 100 degrees Celsius is in an-, another beaker. The combined volume is 410 centimeter cube. Determine the total volume of the mixture of the toluene liquid when they are mixed together. Given the coefficient of volume expansion at 0.01 degree Celsius and all form of heat losses can be ignored. Also find the final temperature of the mixture. Temperature, final temperature of the mixture आपको बताना है। टोलुइन का लिक्विड का वॉल्यूम दिया गया 300 centimetre cube at 0 degree Celsius, एक बीकर में है, and another quantity of toluene of volume 110 centimetre at 100 degree Celsius is in another beaker. दोनों का combined, the combined volume is 410 centimetre cube. दोनों का कंबाइंड जो वॉल्यूम है वो 410 सेंटीमीटर क्यूब है। Determine the total volume of the mixture of the toluene liquid when they are mixed together. जब दोनों को मिला दिया गया तो क्या होगा, ये आपसे पूछा गया है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है।
तो सबसे पहले हम दोनों वॉल्यूम को क्लियरली एक कॉमन ग्राउंड पर लेकर आते हैं। दो बीकर हो गए हमारे पास, एक बीकर नंबर वन, ये एक हमारे पास बड़ा सा बीकर, और यहां पर हमारे पास दो छोटे छोटे बीकर हो गए, ठीक है ना। सबसे पहले समझना बेटा, यहां पर है 300 सेंटीमीटर क्यूब 0 डिग्री सेल्सियस, यहां पर है 110 सेंटीमीटर क्यूब एट 100। बेटा अब यहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट ये नहीं कि क्वेश्चन को सॉल्व करना, अब जब इसको मिलाएंगे तो सबसे पहले मिक्सचर का वॉल्यूम, मिक्सचर का टेम्परेचर अपन को समझना है कि टेम्परेचर कितना होगा, और टेम्परेचर के बाद मुझे समझना है कि फाइनल वॉल्यूम क्या होगा। तो सबसे पहले हम एक लेवल पर ले आते हैं, मतलब या तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड क्यूब के वॉल्यूम को थ्री हंड्रेड पे ले आते हैं, मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस पे ले आते हैं, या एक कॉमन पे ले आते हैं, ताकि हम टेम्परेचर चेंज के करस्पॉन्डिंग काम कर सकें। तो 30 सेकंड का समय दे रहा हूं, अप्रोच बिल्डअप करिए और आगे की तरफ बढ़िए। चला जाए। तो चलिए सबसे पहले एक कॉमन टेम्परेचर की बात करें ताकि मुझे पता तो चले, क्योंकि अगर मैं यहां हीट की बात करता तो मैं अब देखो बेटा यहां पर calorimetry भी जुड़ रही है, thermal expansion भी और सारी चीजें बात कर रहे हैं। तो अगर मैं टेम्परेचर ऑफ द मिक्सचर की बात करता तो मैं बोलता कि इसका वॉल्यूम कितना होगा, M one into S one into delta T, sorry M one S one T one, right, plus M two total heat. अगर हम चाहेंगे तो हम डायरेक्टली यूज कर सकते हैं upon M one S one plus M two S two. लेकिन मैं इस बात को थोड़ा आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, जरा ध्यान समझना। अब यहां गेम क्या है, आपने कहा सर मास चाहिए होगा, वॉल्यूम दिया है, कॉमन टेम्परेचर की बात सोचेंगे तो मुझे पहले मास भी चाहिए, और अब है क्या, तो मैंने कहा एक काम करते पहले कॉमन वॉल्यूम को समझते हैं कि क्या है, या कॉमन मास निकालने के लिए समझते हैं कि कैसे मास निकाले। अगर मैं रो के टर्म्स में लिखता हूं तो, तो मैंने मान लिया कि यहां पर डेंसिटी रो है, तो यहां डेंसिटी कितनी होगी, तो आप बोलेंगे यहां पर डेंसिटी हो जाएगी रो नॉट, या इसकी रो नॉट लिख लेते हैं। तो यहां पर मैंने लिख दिया रो बराबर rho naught one minus gamma delta T, यही तो हो जाएगी। टेम्परेचर का चेंज है हंड्रेड और ये दिया है जीरो पॉइंट जीरो वन प्रति डिग्री सेल्सियस, तो आपने वैल्यू डाल दी rho naught into one minus gamma हो गया जीरो दशमलव जीरो जीरो एक इंटू हंड्रेड, तो आपने कहा सर रो नॉट हो जाएगा zero point nine times of rho, तो ये जीरो दशमलव नौ टाइम हो जाएगी। तो अगर मैं यहां पर बात करूं तो इसका मास कितना हो गया, आपने कहा सर इसका मास हो जाएगा, वॉल्यूम हो गया थ्री हंड्रेड इंटू रो नॉट, बाकी यूनिट कन्वर्जन हम एक साथ कर लेंगे, कोई चैलेंज का विषय नहीं। ये एम वन हो गया, ये क्या हो गया, आपने कहा ये एम टू है, एम टू कितना होगा, आपने कहा सर इसका वॉल्यूम एक सौ दस मल्टीप्लाइड बाई जीरो पॉइंट नाइन और मल्टीप्लाइड बाई अपने पास हो जाएगा रो नॉट. ये मेरे पास M2 हो गया। क्या ये बात समझ में आती है बच्चों? इसमें कोई परेशानी वाली बात तो नहीं, इसमें कोई शंका वाली बात तो नहीं किसी भी तरीके की। लेकिन अब यहां पर एक छोटा सा गेम है जो मैं आपको थोड़ा समझाना चाहूंगा, क्योंकि यहां पर वो गेम बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। आ, अगर आप देखेंगे तो यहां पर चूंकि देखना तो गामा डेल्टा टी यहां सिग्निफिकेंट नहीं था। मैंने आपको जो यहां पर अभी एक सीक्रेट ज्ञान बताया था, अगर याद हो तो हम बोलते थे वेरी वेरी स्मॉल है तो हम इसको ऐसे लिख पा रहे हैं। लेकिन अगर आप यही चीज यहां सोचने की कोशिश करें तो आपको दिखाई पड़ेगा कि सर यहां मामला वो सेट नहीं हो रहा है। और यहां पे सबसे बड़ा चैलेंज है ये। इस पूरे क्वेश्चन की सबसे बड़ी बात पता क्या है, ये कि सर ये वैल्यू जो है ना ये 0.1 है और ये एक के रिस्पेक्ट में नेग्लिजिबल नहीं। इसका मतलब मैं यहां पर ये फॉर्मूला यूज नहीं कर पाऊंगा। तो अब आप कहेंगे तो फिर क्या यूज करना पड़ेगा? मैंने कहा यार यहां मुझे वॉल्यूम देखना पड़ेगा कि अब अगर मुझे डेंसिटी की बात करते हैं तो रो बराबर क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, तो वन प्लस गामा डेल्टा टी। तो अब यहां पर जो होगी रो नॉट, तो मुझे यहां लिखना पड़ेगा one plus gamma delta T नीचे की तरफ। तो अब यहां पर अगर मैं बात करूंगा तो ये हो जाएगा rho naught upon one plus zero point one. तो रादर देन मैं उसको ऐसे लिखूं, मुझे ये लिखना पड़ेगा। तो अब जो डेंसिटी होगी वो होगी rho naught upon one point one. बेटा this is very very important, ये यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये फैक्टर जब बहुत छोटा है तब मैं यहां पर बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन लगा सकता हूं, अदरवाइज नहीं लगा पाऊंगा। तो बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन यूज करना आपको ऐसा नहीं है कि बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन आपको हमेशा दिमाग में रखना है, हमेशा दिमाग में रखना है, बस फोकस रखना है गामा डेल्टा टी बहुत छोटा होना चाहिए। ये जनरली बहुत छोटा होता है तो हर जगह लग जाता है, लेकिन जैसे ही आपने यहां पर गेम देखा तो ये वैल्यू बहुत छोटी नहीं, टेन की और माइनस थ्री और सौ का चेंज कर रहे हैं तो गामा डेल्टा टी इतना छोटा नहीं निकल के आ रहा है, इसलिए यहां मुझे rho naught into one point one रखना पड़ेगा। तो अगर मैं यहां का मास लिखता एम टू तो मैं लिखता एक सौ दस multiplied by rho naught upon one point one, और इससे आपको देख के भी अंदाजा लगेगा कि हाँ सर मामला थोड़ा ज्यादा सही सेट हुआ है, क्योंकि यहां पर हंड्रेड रो नॉट हो चुका है। तो आपने कहा सर अब थोड़ा सा ऐसा लगा तो सर सही है। अब टेम्परेचर ऑफ द मिक्सचर की अगर मैं बात करूं तो ये हो गया थ्री हंड्रेड, ये हो गया हंड्रेड, तो टी मिक्सचर हो गया सर रो नॉट तो तीन सौ, बाकी सब कॉमन मल्टीप्लीकेशन होंगे इंटू रो नॉट, क्योंकि एक ही है तो स्पेसिफिक हीट सेम रहेगी। टेम्परेचर इसका दिया गया है जीरो प्लस हंड्रेड का दे दिया गया है hundred rho naught into S, और ये आपको दे दिया गया है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, याद रखिएगा। और डिवीजन में आपके पास आ जाएगा M one S one plus, तो ये हो जाएगा चार सौ रो नॉट इंटू एस। तो अगर आप इसको डिवाइड करेंगे तो it's comes out to be hundred by four hundred, that goes to एक सेकेंड, सो एक हजार मल्टीप्लाइड बाई वन थाउजेंड, तो दैट गोज टू चार सौ से चार पच्चीस, तो 25 डिग्री सेल्सियस। तो टेम्परेचर ऑफ द मिक्सचर की अगर आप बात करते हैं तो टेम्परेचर ऑफ द मिक्सचर जो बन गया it will comes out to be 25 degree Celsius. अब बच्चों अगर हम यहां पर बात करेंगे कि भाई जरा ये देखा जाए कि टेम्परेचर ऑफ मिक्सचर 25 आ गया है, आपसे पूछा गया है वॉल्यूम कितना चेंज हुआ होगा, determine the total volume of the mixture of the toluene liquid कितना होगा। तो आपने कहा 300 सेंटीमीटर 25 डिग्री सेल्सियस पे गया, तो वॉल्यूम फाइनल ऑफ 300 सेंटीमीटर क्यूब, तो आप बोलेंगे 300 प्लस, क्योंकि इसका टेम्परेचर बढ़ा है, 300 इंटू 0.001 और टेम्परेचर चेंज हुआ है 25 का। और सर वॉल्यूम फाइनल इसकी बात करेंगे तो 110 वाले का घट गया, मतलब जो 100 डिग्री सेल्सियस का था, तो प्लस 110 इंटू 0.01 मल्टीप्लाइड बाई 75। 75 क्यों, 100 से 25 पर आ गए, तो यहां का डेल्टा टी जो हो जाएगा बेटा वो कितना हो गया, आपने लिखा 75 degree Celsius. And this is again very important, और ये सच में वो गेम है जो खेलना आपको बहुत जरूरी है। तो अब अगर हम यहां पर बात करें तो हम बोल सकते हैं कि देखो वॉल्यूम फाइनल 300 यहां हो गया और 101 यहां पर हो गया। तो अगर हम यहां पर देखेंगे तो मेरे पास टोटल गेम क्या बैठ गया, आपने कहा वॉल्यूम फाइनल 300 पे, वॉल्यूम फाइनल 101 पे, तो टोटल जोड़ देंगे तो इस वैल्यू को कैलकुलेट कर लीजिएगा, आंसर निकल के आ गया। And that will define the final volume of the liquid. Liquid का फाइनल वॉल्यूम कितना है वो आपको यहां से निकल कर आ जाएगा। तो चलिए आइए कुछ इंपॉर्टेंट से क्वेश्चन और प्रैक्टिस करते हैं। जैसे एक और बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये, बोला गया the lagged stick of cross section area 1 centimeter square and length 1 meter is initially at a temperature of 0 Celsius. It is then kept between two reservoir of the temperature 100 degrees Celsius and is respectively specific heat capacity 10 joule per kg दे रखी है, and the linear mass density is given as 2 kg per meter. Find the temperature gradient along the rod in steady state. Total heat absorbed by the rod to reach steady state. Again a very amazing question. Steady state पूछा गया और हर अगर मैं बात करूं तो इसकी लंबाई की बात समझनी पड़ेगी। A lagged stick of cross section area 1 centimeter square and length 1 meter is initially at a temperature of 0 degree Celsius. तो बेटा क्या होगा, इसका हर छोटे छोटे पार्ट का कुछ इलोंगेशन हुआ होगा, अगर उसका टेम्परेचर टी होगा तो हम उसके इलोंगेशन की बात कर सकते हैं, राइट। तो पहले तो हमें समझना है कि कैसे इलोंगेशन हुआ है, जरा ध्यान समझिए, क्वेश्चन है बहुत अमेजिंग और बहुत ही शानदार।
तो बच्चों बहुत प्यारा, यहां पर चलेंगे और अभी हमें अल्फा के बारे में सोचना पड़ेगा कि अल्फा क्या है। खैर अल्फा यहां दिया नहीं गया है तो अल्फा के बारे में तो सोचना है, लेकिन धीरे धीरे सोचेंगे। लेकिन अगर मैं पहली बातचीत करूं तो क्वेश्चन में क्या-क्या चीजें, a lag district of cross section area 1 centimetre square and length 1 meter is initially at temperature of 0 degree Celsius. It is then kept between two reservoir of temperature 100 degree Celsius and 0 degree Celsius. ये हो गया 100 और वो हो गया 0। Specific heat capacity is 10 joule per kg per degree Celsius and the linear mass alpha नहीं दिया है। अल्फा दिया जाता भाई साहब, ये क्वेश्चन इतना भोकाल क्वेश्चन है ना कि मजा आ जाता आपको। अगर इसकी लेंथ एल होती ना तो लेंथ भी बढ़ जाती। तो फ्यूचर क्वेश्चन में डाल दिया जाए इसको। अगर अल्फा दिया हो तो ये आपको सोचना है, डिस्कशन में हम लेकर आएंगे, ठीक है ना। कमेंट में बताओगे कि सर अगर अल्फा होता तो क्या चेंज होते, ठीक है ना। लेकिन अभी की बात करें तो हम सभी को पता है कि अक्रॉस the length uniform है, तो यहां पर जो भी टेम्परेचर का ग्रेडियंट होगा, क्योंकि यूनिफॉर्म लेंथ है, तो टेम्परेचर ग्रेडियंट कितना हो जाएगा, आपने कहा sir delta T upon X, जो टोटल लंबाई है एल, तो 100 अपॉन लेंथ दी गई है 1 मीटर। तो अगर हम यहां पर बात करें कि किसी भी एक्स डिस्टेंस का यहां का टेम्परेचर कितना होगा, तो आप बोल सकते हैं इट इज 100 माइनस, बेटा ये बात समझ में आती है ना, टेम्परेचर आगे जाएगा तो टेम्परेचर लगातार घटता जाएगा। किसी भी पॉइंट एक्स का अगर टेम्परेचर की बात करें तो हम कैसे लिख सकते हैं, आपने कहा सर यहां से थर्मल करंट तो सेम रहेगी, आपने कहा सर बिल्कुल सही बात है। तो आई थर्मल इसमें कितनी थी, आपने कहा टोटल की बात करते तो लिखते K A upon L that is 1 into delta थी मतलब 100 माइनस 0। और अगर मैं यहां पर बात करता यहां से यहां पे तो मैं लिखता K A upon X into hundred minus T X. अगर मैं दोनों को डिवाइड कर दूं तो के से के और ये सब cancel, it simply comes out to be X into hundred, it is equal to, मतलब अगर आप दे-, देखना चाहें तो ये एक्स ऊपर चला जाएगा तो एक्स इंटू हंड्रेड और ये नीचे हो जाएगा हंड्रेड माइनस टी एक्स, ये यहां पर आ जाएगा। तो यहां से टी एक्स बराबर हो जाएगा सौ माइनस हंड्रेड एक्स, है ना। इसको टेम्परेचर ग्रेडियंट लिखते हैं, जनरल पॉइंट का टेम्परेचर मेरे पास पता चल जाएगा। अब किसी भी एक्स पॉइंट का टेम्परेचर अगर मुझे नोन है तो मतलब उस पॉइंट का टेम्परेचर इनिशियली क्या टेम्परेचर था, आपने कहा इनिशियली दिया गया था टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस, तो उसका टेम्परेचर कितना हो गया होगा, आपने कहा सर ये हो गया होगा, किसी भी एक्स का टेम्परेचर ये हो गया होगा, तो उसने कितनी हीट एब्जॉर्ब की होगी। तो temperature gradient is very simple कि टोटल टेम्परेचर का variation upon total length, uniform है तो टेम्परेचर ग्रेडियंट हम डायरेक्टली लिख सकते हैं, dt by dx हमारा कांस्टेंट हो जाता है। <clears throat> आपने कहा सर बहुत अच्छी बात है। सेकंड आता है कि कितना हीट इसने एब्जॉर्ब किया, तो हीट हर पार्ट ने एब्जॉर्ब किया क्योंकि हर एक का टेम्परेचर अलग-अलग है। और जैसे जैसे हम देखेंगे तो अगर मैं टेम्परेचर का ग्राफ भी बनाऊंगा तो यहां पर टेम्परेचर का ग्राफ कुछ इस तरीके से आता है, टीएक्स बराबर हंड्रेड इंटू एक्स, मतलब टेम्परेचर ग्रेडियंट अपॉन एक्स। इसको स्टैंडर्ड वे में लिखा जाता है temperature at X is equal to temperature hot minus T H minus T C upon total length L, that is temperature gradient into X. मतलब जनरल अगर आप बात करेंगे तो किसी भी एक्स का टेम्परेचर हम कुछ इस तरीके से लिखते हैं, temperature at the hotter end minus temperature cold end upon L into X के बराबर। तो कितना हीट एब्जॉर्ब हो जाएगा? तो आपने कहा सर अगर मैं बात करता at x length, at x distance, एक छोटा सा एलिमेंट होता है, इसको मैं लिखता डी एक्स, उसका मास कितना होता? तो आपने कहा सर यहां पर हमको दे दिया गया लीनियर मास डेंसिटी दो केजी पर मीटर, तो आपने कहा मास डीएम कितना होगा? आपने बोला टू इंटू डी एक्स। और सर इसका टेम्परेचर क्या हो गया? आपने कहा सर इसका टेम्परेचर एक्स वाले का temperature T x minus zero, तो इसका टेम्परेचर हो गया हंड्रेड माइनस हंड्रेड एक्स, तो इसको लिख सकते हैं सौ इंटू वन माइनस एक्स, ये इसका टेम्परेचर हो गया। आपने कहा सर बहुत अच्छी बात है, तो इसमें कितनी हीट एब्जॉर्ब की होगी? तो आपने कहा सर इसकी जो हीट एब्जॉर्ब होगी डी क्यू बराबर D M into S into delta T. आपने कहा सर बहुत अच्छी बात है, तो डी एम हो गया टू डी एक्स, एस इसका, और ये हो गया hundred into one minus x. तो आपने कहा टोटल हीट की बात करेंगे तो इंटीग्रेट कर देंगे, सर टू कांस्टेंट है, एस कांस्टेंट है, हंड्रेड कांस्टेंट है, बाहर आ गया, इंटीग्रेशन के अंदर D x minus x d x हो गया। लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन जीरो से एल और जीरो से एल, मतलब जीरो से एक, सॉरी। तो अगर हम टू हंड्रेड एस यहां पर आ जाएगा L minus L square by two, and that is again, यहां पे एक फैक्टर मिस हो रहा है क्या, एक्स डी एक्स में डिवीजन में भी कुछ आना चाहिए था, अच्छा वन था वो तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये वन एल जीरो से लेके वन तक एक ही मीटर तो है, तो वन माइनस टू, तो आपने कहा two hundred into S into एक बटे दो, it's comes out to be hundred S. S की वैल्यू यहां पर दे रखी होगी बेटा आ, दस जूल पर केजी पर डिग्री सेल्सियस, तो आपने लिखा hundred into ten, that is equal to thousand joule. This is the heat absorbed by the rod. क्यों एब्जॉर्ब करनी पड़ी? क्योंकि इसके हर छोटे छोटे एलिमेंट का टेम्परेचर कुछ बड़ा है, तो यहां सौ से यहां तक जीरो तक गया, तो हर एक छोटे छोटे पार्ट ने छोटी छोटी हीट एब्जॉर्ब की होगी, और जो छोटी छोटी हीट एब्जॉर्ब की होगी वो टोटल हीट एब्जॉर्प्शन में यहां पर निकलकर आ जाएगी। तो correct answer that comes out to be thousand joule. बहुत ही बढ़िया। कल अब चर्चा होगी, नेक्स्ट लेक्चर में चर्चा होने वाली है बेटा हम लोगों की, एंड that is about किसके, I N P H O two thousand eight, बहुत ही प्यारा conduction का क्वेश्चन। उसके अलावा हम लोग चर्चा करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर जेई एडवांस के कुछ क्वेश्चंस की, और हम चर्चा करेंगे कुछ भोकाल, अ, thermal expansion के फर्दर क्वेश्चंस, calorimetry के थर्मल क्वेश्चंस की और चर्चा होगी। ठीक है, so thank you all of you, bye bye, take care.